गुड मॉर्निंग, शुभोदयम, सुप्रभात, नमस्कार। e-Pathshala के यूट्यूब चैनल पे आप सभी साथियों का मैं दीपक कुमार हार्दिक स्वागत करता हूं। और दोस्तों, जैसा कि आप लोग को मैंने थंबनेल पे यहाँ पे जो है अपडेट भी किया हुआ है कि हम लोग इस वीडियो में मेन जो है आज से एक सीरीज़ शुरू कर रहे हैं, जिसमें हम लोग मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो एमसीक्यू होंगे, मल्टीपल चॉइस जो क्वेश्चंस होंगे, उनको हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। और मेन आज का जो हम लोग का सेशन है, ये सेशन मेन हम लोग का Biology का है, चूँकि Biology में जो मेन आपका दो चैप्टर है, डाइजेस्टिव सिस्टम और रेस्पिरेशन सिस्टम, यानी कि पाचन तंत्र और जो आपका श्वसन तंत्र है, तो ये दो चैप्टर आप लोग का कंप्लीट हो चुका है Biology में, ठीक है। और हम सोचे कि अब जो है चूँकि चैप्टर जब पूरा कंप्लीट है तो आप लोगों का एक टेस्ट जो है वो करवा देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हम हमको लगा, और इसलिए हम जो यहाँ पे आप लोग के लिए ये इस वीडियो में एक Biology का टेस्ट लेकर के आए हैं। तो देखिए, चूँकि टेस्ट तो लाइव नहीं हो पाएगा क्योंकि यहाँ पे हमारे पास उस टाइप का कोई मतलब जो है सिस्टम नहीं है, तो हम यहाँ पर यूट्यूब पे जो है इसको अपलोडेड फॉर्म में देंगे, प्रीमियर कर दे रहे हैं। और आप लोग को देखिए, आप लोग जब वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो देखने के साथ साथ आप नीचे जो है कमेंट बॉक्स में मेन कमेंट करते रहिए। हम आपको तकरीबन 10 सेकेंड का जो है समय देंगे, 10 सेकेंड 15 सेकेंड, जो लंबा जो प्रश्न है उसके लिए हम थोड़ा सा ज़्यादा समय दे देंगे, 15 सेकेंड दे देंगे, और इतने समय में मेन आपको जो है आंसर करना है, ठीक है। तो इस वीडियो में मेन हम लोग Biology के जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो सौ प्रश्न हैं, तो उन सभी प्रश्नों को हम आज के वीडियो में देखेंगे, जो कि परीक्षा के लिए अत्यंत जो है उपयोगी हैं, ठीक है। तो चलिए आज के जो हम लोग का वीडियो है उसको स्टार्ट करते हैं, ध्यान दीजिए। चलिए देखिए, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं कि general science by Deepak Sharma, main जो यहाँ पर देख पा रहे हैं most important MCQ series आज से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले आप लोग से एक छोटा सा मतलब एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने मित्रों के पास में शेयर कर दीजिए, जिससे कि और भी लोग जो हैं वो हमारे वीडियो से जुड़ सकें, ठीक है। और अधिक से अधिक लोग जो है हम लोग के जो e-Pathshala फैमिली है यूट्यूब पे, इसमें अधिक से अधिक लोग जो है वो जुड़ सके। तो चलिए आज के क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं। और ये जो है आपका पहला प्रश्न रहा, इस प्रश्न को आप लोग आंसर करिए जल्दी से। देखिए क्या कह रहा है कि जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग किसने किया था। प्रश्न क्या है भाई कि जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग किसने किया था। जल्दी से सब लोग आंसर करिए। ऑप्शन ए में दिया है अरस्तु, ऑप्शन बी दिया है आपका लामार्क, ऑप्शन सी दिया है थियोफ्रेस्टस, और ऑप्शन डी में दिया है आपका यहाँ पर ट्रेविरेनस, और ऑप्शन ई दिया है एक से अधिक सही या फिर कोई सही नहीं, ठीक है। तो चलिए जल्दी से सब लोग इसको आंसर कर दीजिए, सब लोग जल्दी से आंसर करिए।
चलिए ठीक है, हम लोग यहाँ पर देखते हैं इसका आंसर क्या होगा, सही आंसर। देखिए यहाँ पर जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो जीव विज्ञान जो शब्द है, Biology जो वर्ड है, उसको सबसे पहले पहले अगर यूज करने की बात आएगी तो इसमें दो लोगों का नाम सामने आता है, जिसमें से एक है आपके यहाँ पे लामार्क और दूसरे हैं ट्रेविरेनस। यानी कि इसमें ऑप्शन बी और ऑप्शन यहाँ पर देखिए ऑप्शन बी और ऑप्शन डी ये दोनों सही है। तो देखो दो को जब ऑप्शन सही है तो इसमें लास्ट में ऑप्शन क्या देख रहे हैं आपकी, एक से अधिक सही, यानी कि अगर एक से ज्यादा सही रहेगा तो ऑप्शन ई होगा, या फिर कोई सही नहीं आना, तो अगर कोनो सही नहीं रहेगा तब वो क्या होगा, ऑप्शन ई होगा। तो यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिए कि यहाँ पर क्या है, दो को सही है ना, तो दो को सही है तो इसलिए यहाँ पर आपका आंसर सही क्या होगा, तो इसमें आपका आंसर सही क्या होगा, तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन ई। समझ गए ना। तो हम उम्मीद करते हैं कि ये जो है आपको प्रश्न सबको समझ में आ गया होगा। अब देखो बाबू, अब जो है अब हम लोग इससे आगे जो अगला प्रश्न है उसको यहाँ पर लाते हैं। सब लोग आंसर करिए जल्दी से। देखिए अगला प्रश्न जो देखो, रुक जाओ बाबू, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न जो है वो कह रहा है कि किसी जीव को जीवित रहने के लिए जरूरी नहीं है। ठीक है, क्या पूछ रहा है प्रश्न कि किसी जीव को जीवित रहने के लिए जरूरी नहीं है, यानी कि कौन सा प्रोसेस इसमें से है जो कि जीवित रहने के लिए जरूरी नहीं है, ये मैंने आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है। ठीक है, तो इसमें ऑप्शन आपका दिया है, ऑप्शन ए पोषण दिया है, ऑप्शन बी में दिया है आपका श्वसन, ऑप्शन सी में दिया है प्रजनन, और ऑप्शन डी में दिया आपका उत्सर्जन, और ऑप्शन ई में दिया है एक से अधिक सही या फिर कोई सही नहीं। तो आप लोग जल्दी से एक बार आंसर कर दीजिए। चलिए ठीक है, हम लोग देखते हैं यहाँ पर इसका सही आंसर क्या होगा। देखो बाबू, इसमें ध्यान दीजिए कि पूछ रहा है कि जीवित रहने के लिए जरूरी नहीं है, तो पहला तो इसमें ऑप्शन दिया है, ऑप्शन ए में दिया है पोषण। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पोषण जो है सभी जीवों को जीवित जीवित रहने के लिए जरूरी है। अगर खाना नहीं खाओगे तो मुश्किल से दो या तीन दिन जिंदा रहोगे, उसके बाद में जो है जो है घंट टंगा जाएगा। ठीक ना, घंट टंगाने का मतलब समझ रहे हो, ये हम लोग के गांव में घंट टंगाने का मतलब जैसे कोई मरता है ना तो पीपल वगैरह जो उसके उस वृक्ष में जो है घंटा एक टंगा जाता है, मतलब जो है मिट्टी का बना हुआ, तो उसी को घंट टंगाना कहते हैं। ठीक ना, खैर छोड़ो, उससे मतलब मत रखो। तो यहाँ पर क्या है, कह रहा है कि पोषण जो है, तो पोषण क्या है, पोषण जरूरी है, आप लोग जानते हैं, अगर नहीं करेंगे, भोजन नहीं करेंगे तो हम लोग मर जाएंगे। ठीक ना। श्वसन कह रहा है, तो श्वसन भी क्या है आपका जरूरी है, श्वसन भी जरूरी है। आगे कह रहा है प्रजनन, तो देखो भाई प्रजनन की प्रक्रिया जरूरी नहीं है। अब देखो बहुत सारे जीव ऐसे हैं जो कि जनन नहीं करते हैं, जैसे आप खच्चर का नाम सुने होंगे, तो खच्चर जो है, खच्चर जनन नहीं करता है। ठीक ना, खच्चर जनन नहीं करता है। लेकिन अब बताओ कि खच्चर जिंदा है कि नहीं, जीवित रहता है ना, तो जीवित तो होता है। इसके अलावा आप अपने आसपास में जैसे बांझ सुने होंगे, बांझ महिलाओं को या फिर पुरुषों को। तो जो बांझ होते हैं उनमें भी जनन की क्षमता नहीं पाई जाती, वो भी जनन नहीं करते हैं। तो क्या वो निर्जीव होते हैं? तो नहीं, वो भी क्या होते हैं, सजीव होते हैं। यानी कि जीवित रहने के लिए प्रजनन का होना जरूरी नहीं है, प्रजनन अगर नहीं होगा तब वो जो जीव है वो जीवित रह सकता है। तो इस तरह से इस प्रश्न का आपका सही आंसर क्या होगा भाई? तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्रजनन, ठीक है ना। इसका सही आंसर क्या होगा भाई? तो इसका सही आंसर प्रजनन होगा, ठीक है ना। चलो आगे देखते हैं अगला प्रश्न, सब लोग देखिए आगे। देखो अगला जो प्रश्न है वो कह रहा है कि सजीव कहा जाता है, यानी कि सजीव इसमें से को, कौन सा मतलब जीव है जिसको हम लोग क्या कहेंगे, सजीव कहेंगे। तो देखिए ऑप्शन ए में दिया है पौधा, बी में दिया है जंतु, इसके बाद में यहाँ पर दिया है सी में शैवाल, और ऑप्शन डी में दिया है जीवाणु, ऑप्शन ई में दिया है एक से अधिक सही या फिर कोई सही नहीं। तो देखो कह रहा है कि सजीव किसे कहा जाएगा, तो सजीव जो है इसमें देखिए पौधा भी क्या है, सजीव है, जंतु भी क्या है भाई, तो सजीव है, शैवाल भी क्या है, तो एक प्रकार के पौधा ही होता है, पौधा की कैटेगरी में रहता है, तो ये भी क्या है, सजीव है, पौधा ही है। शैवाल भी क्या है, छोटा माने जलीय पौधा होता है, तो ये भी क्या है, सजीव है। और जीवाणु भी क्या है, सूक्ष्मजीव जो है वो भी क्या है, सजीव है। तो इस प्रकार से यहाँ पर आपका चूंकि चारों ऑप्शन सही है तो इसलिए इसमें कौन सा ऑप्शन सही माना जाएगा, तो इसमें आपका बिल्कुल जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ई, यानी कि एक से अधिक सही, ठीक ना। तो इसमें आपका आंसर क्या होगा बाबू, इसमें आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई, ठीक ना। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए तीसरा जो आपका प्रश्न स्क्रीन पर है उसको देखिए, कह रहा है कि अरस्तु को कहा जाता है, ऑप्शन ए प्राणी शास्त्र का जनक, ऑप्शन बी दे रहा है वनस्पति शास्त्र का जनक, ऑप्शन सी दे, दे रहा है कवक विज्ञान का जनक, ऑप्शन डी दे रहा है जीव विज्ञान का जनक, और ऑप्शन ई में दे रहा है एक से अधिक सही या फिर कोई सही नहीं। तो देखो ध्यान दो, जब हम लोग अरस्तु की बात करते हैं तो आप लोग जो भी बुक पढ़ेंगे Biology का तो उसमें आपको सबसे पहले पहले यही मिलता है कि जीव विज्ञान के जनक जो है वो कौन है, अरस्तु हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि इसमें जो आपका यहाँ पर ऑप्शन डी है वो क्या होगा, यहाँ पे जीव विज्ञान। तो जीव विज्ञान के भी जनक कौन है, अरस्तु हैं। लेकिन आपको ध्यान देना है कि जीव विज्ञान के साथ साथ जो अरस्तु हैं वो प्राणी शास्त्र के भी जनक हैं। प्राणी शास्त्र को ही क्या कहते हैं हम लोग, जंतु विज्ञान। तो प्राणी शास्त्र और जीव विज्ञान दोनों के जनक हैं, इसलिए यहाँ पर सही आंसर क्या होगा आपका, तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई, ठीक ना, एक से अधिक सही, ठीक ना। चलो भाई आगे देखते हैं अगला। देखिए अगला जो यहाँ पे प्रश्न दिया है वो कह रहा है कि थियोफ्रेस्टस की पुस्तक का क्या नाम था।
थियोफ्रेस्टस एक मेन जो है आपके वैज्ञानिक थे जिनको हम लोग यहाँ पे वनस्पति शास्त्र का जनक भी कहते हैं, ठीक ना। तो वही कह रहा है, उन्होंने देखो उन्होंने एक पुस्तक लिखा था और उस पुस्तक में उन्होंने सबसे पहले पहले पौधों की कुछ स्पीसीज लगभग 500 प्रजातियों के बारे में बताया था और इसीलिए उनको हम लोग क्या कहते हैं, वनस्पति शास्त्र का जनक कहते हैं, ठीक ना। तो कह रहा है कि उनकी जो पुस्तक जिसमें उन्होंने पौधों के बारे में बताया था तो उस पुस्तक का नाम क्या था, ठीक ना, ये मैंने यहाँ पे प्रश्न में पूछ रहा है। तो देखो इसमें ऑप्शन ए दिया है स्पीसीज प्लांटेरम, ऑप्शन बी दिया है स्पीसीज एनिमेलियम। देखो टाइपिंग मिस्टेक कर दिया है, गधा टाइप के कोई होगा उसको दिए थे, टाइपिंग मिस्टेक कर दिया है बाबू, कोई दिक्कत नहीं, आप लोग समझिए। स्पीसीज प्लांटेरम और उसके बाद में स्पीसीज एनिमेलियम, इसके बाद में ऑप्शन सी में दिया है हिस्टोरिया प्लांटेरम और ऑप्शन डी में दिया है हिस्टोरिया एनिमेलियम और ऑप्शन ई जो है इसमें कह रहा है कि एक से अधिक सही या फिर कोई सही नहीं। तो देखो बाबू ध्यान दो, थियोफ्रेस्टस ने अपनी जो किताब लिखी थी जिसमें उन्होंने पौधों की लगभग 500 प्रजातियों के बारे में बताया था, तो उस पुस्तक का नाम था, यहाँ पर देखिए उस पुस्तक का नाम था हिस्टोरिया प्लांटेरम, ठीक ना। तो इसमें जो आपका ऑप्शन सी है ये बिल्कुल सही है, इसका आंसर क्या होगा, हिस्टोरिया प्लांटेरम, ठीक है। तो हम उम्मीद करते हैं कि सबको ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है ना। चलो बाबू आगे देखते हैं, अगला प्रश्न देखो सब लोग। अगला जो प्रश्न है वो देखिए, अगला प्रश्न जो है आपका वो कह रहा है कि थियोफ्रेस्टस को कहा जाता है। तो थियोफ्रेस्टस को जैसा कि अभी तुरंत इससे पहले वाला प्रश्न में आपको बताया, ऑप्शन ए में दिया, दिया क्या है तो प्राणी शास्त्र का जनक, ऑप्शन बी में दे रहा है आपका वनस्पति शास्त्र का जनक, ऑप्शन सी में दिया है आपका सूक्ष्मजीव विज्ञान का जनक, ऑप्शन डी जो है इसमें दे रहा है आपका कवक विज्ञान का जनक, और ऑप्शन ई कह रहा है कि एक से अधिक सही या फिर कोई सही नहीं। तो देखो बाबू अभी जस्ट हम आपको कुछ ही देर पहले बताए, अभी पिछले ही प्रश्न में आपको बताया हम कि थियोफ्रेस्टस जो है उन्होंने एक किताब लिखा था जिसमें पौधों की 500 लगभग प्रजातियों के बारे में बताया था। तो चूंकि पौधों के बारे में बताए हैं इसीलिए ये किसके जनक होंगे, तो ये जो है ये यहाँ पर ध्यान देना है कि इसमें आपका ऑप्शन बी बिल्कुल सही होगा, ये जो है ये वनस्पति शास्त्र के जनक हैं। तो जो थियोफ्रेस्टस हैं, थियोफ्रेस्टस को हम लोग क्या कहते हैं, तो थियोफ्रेस्टस को वनस्पति शास्त्र का जनक के रूप में हम लोग जानते हैं, ठीक है। तो चलिए ये समझ में आ गया ना सबको। अब चलो देखो आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपका कह रहा है कि भारतीय वनस्पति विज्ञान का जनक किसे कहते हैं। आप लोग आंसर करते रहिए। देखो हम यहाँ पर क्वेश्चन को जब हम एक्सप्लेन करना शुरू कर रहे हैं तो उस बीच में आपको जब क्वेश्चन समझ में आ रहा है तो आप आंसर करिए, अगर नहीं समझ में आ रहा है तो फिर कोई दिक्कत नहीं, आप गलत भी कर सकते हैं। क्योंकि देखो बाबू जब तक तुम लोग गेस नहीं करोगे प्रश्न के जो उत्तर है उसको गेस नहीं करोगे तब तक फिर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा, ठीक ना। तो मेन आपको यहाँ पर गेस करना है कि प्रश्न का आंसर क्या होना चाहिए। तो देखो प्रश्न क्या कह रहा है सातवां कि भारतीय वनस्पति विज्ञान का जनक किसे कहते हैं। तो देखो बाबू, भारतीय वनस्पति विज्ञान के अगर जनक की बात करें तो ये आपको किसी किताब में नहीं मिलता है, लेकिन आपको ध्यान देना है कि ये जो है भारतीय वनस्पति विज्ञान के अगर जनक की बात करी जाएगी तो इसमें जो आपको ऑप्शन ए दिख रहा है रॉक्सबर्ग, ठीक ना। तो रॉक्सबर्ग को ही हम लोग क्या कहते हैं, भारतीय वनस्पति विज्ञान के जनक के रूप में जानते हैं, ठीक ना। अब देखो जो डार्विन है तो डार्विन को क्रम विकास का जनक कहते हैं। लामार्क जो है, लामार्क ने यहाँ पर उपार्जित लक्षण का सिद्धांत दिया था। और थियोफ्रेस्टस जो है तो थियोफ्रेस्टस जो है इन्हों इनको हम लोग वनस्पति शास्त्र का जनक कहते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल सही होगा, ठीक ना। इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा ऑप्शन ए। समझ गए सब लोग। अब देखो अगला देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए, आठवां प्रश्न करा है कि प्राणी विज्ञान के जनक कौन है। तो प्राणी विज्ञान के जनक पूछ रहा है, तो प्राणी विज्ञान को ही हम लोग जंतु विज्ञान भी कहते हैं, ठीक ना। तो अगर आपसे पूछे कि प्राणी विज्ञान के जनक या फिर जंतु विज्ञान के जनक या फिर फादर ऑफ जूलॉजी, तो ये तीनों जो है एक ही व्यक्ति हैं और उनका नाम क्या है, अरस्तु, ठीक ना। तो अरस्तु जो है, अरस्तु को हम लोग क्या कहते हैं, प्राणी विज्ञान का जनक कहते हैं, ठीक ना। तो इसमें ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही आंसर होगा, समझ गए ना। चलो अगला देखते हैं। अगला प्रश्न देखिए, देखो हम जल्दी जल्दी थोड़ा निपटा रहे हैं ताकि आप लोग को वीडियो लंबा ना हो, ठीक ना। तो इस बीच में आपको प्रश्न का उत्तर अगर आ रहा है तो आप जो है इसमें आंसर करिए जल्दी से जल्दी, मतलब फटाफट आंसर करो, इसमें तो लोग का स्पीड भी बढ़ जाएगा, ठीक ना। और साथ ही साथ वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के साथ में शेयर करिए, अपने दोस्तों के पास में वीडियो को सेंड करिए, जिससे कि और भी अधिक लोग जो है वीडियो को लाभ ले सके, ठीक ना। चलो अगला देखते हैं। अगला जो प्रश्न है वो ध्यान दीजिए, कह रहा है कि अरस्तु की पुस्तक का नाम क्या था। तो देखो थियोफ्रेस्टस जो है, तो थियोफ्रेस्टस की पुस्तक का नाम क्या था? थियोफ्रेस्टस की पुस्तक का नाम था, जैसा कि आप लोग को हम अभी आज की क्लास में ही बताए हैं कि उनकी पुस्तक का नाम नाम था हिस्टोरिया प्लांटेरम। तो देखो ठीक उसी की तर्ज पर उन्होंने अपनी पुस्तक में किसके बारे में बताया था, तब 500 पौधा के बारे में बारे में बताया था। और जो अरस्तु हैं, तो अरस्तु ने यहाँ पर 500 जंतुओं के स्पीसीज के बारे में बताया और इन्होंने भी एक पुस्तक लिखा। और इनका जो पुस्तक है उस पुस्तक का नाम है, यहाँ पर देखिए, उस पुस्तक का नाम है हिस्टोरिया एनिमेलियम, यानी कि ऑप्शन डी जो है ये यहाँ पर बिल्कुल सही होगा, ठीक ना। तो देखो जो थियोफ्रेस्टस थे, तो थियोफ्रेस्टस के पुस्तक का नाम क्या था, हिस्टोरिया प्लांटेरम। और जो अरस्तु हैं तो इनकर पुस्तक के नाम क्या है, तो इनके पुस्तक का नाम है हिस्टोरिया एनिमेलियम। तो हम उम्मीद करते हैं कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए।
देखो बाबू अगला प्रश्न देखो, कह रहा है कि सूक्ष्म जीव विज्ञान के जनक कौन है। तो सूक्ष्म जीव विज्ञान की अगर बात आएगी तो यहाँ पर ऑप्शन देखिए क्या कर रहा है। ऑप्शन ए में दिया अरस्तु, बी में दिया है लीवेनहॉक, ऑप्शन सी में दिया है डार्विन, और यहाँ पर डी में दिया है थियोफ्रेस्टस, और ऑप्शन ई में क्या दिया, एक से अधिक सही या फिर कोई सही नहीं है। तो देखो अरस्तु जो है, तो अरस्तु को हम लोग क्या कहते हैं, प्राणी विज्ञान और फिर जीव विज्ञान, दोनों के जनक कौन है, अरस्तु हैं। इसके बाद में लीवेनहॉक जो है, तो लीवेनहॉक को ही मेन हम लोग यहाँ पर क्या कहते हैं, सूक्ष्म जीव विज्ञान के जनक कहते हैं। क्यों? क्योंकि लीवेनहॉक जो है इन्होंने यहाँ पर सबसे पहले पहले एक सूक्ष्म जीव बैक्टीरिया की खोज की थी, और इसीलिए इनको हम लोग क्या कहते हैं, इसीलिए इनको हम लोग यहाँ पे सूक्ष्म जीव विज्ञान का जनक कहते हैं। ठीक है, तो हम उम्मीद करते हैं कि ये भी प्रश्न आपका क्लियर होगा। डार्विन को हम बता ही चुके हैं कि डार्विन कौन है, तो ये क्रम विकास के जनक हैं। और थियोफ्रेस्टस क्या है बाबू, तो थियोफ्रेस्टस जो है ये वनस्पति शास्त्र के जनक हैं। ठीक है ना। तो चलिए यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी होगा, जो कौन सा है, लीवेनहॉक। ठीक ना, इनको इनका पूरा नाम जो है वो होता है एंटोनी वॉन लीवेनहॉक। ठीक ना। चलो अगला प्रश्न जो है उसकी तरफ बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए सब लोग। देखिए अगला जो प्रश्न है वो पढ़ो, कह रहा है, अगला जो प्रश्न है उसको देखिए बाबू, अगला जो प्रश्न है उसको देखिए, कह रहा है कि जीवाणु की खोज किसने की थी, जीवाणु के खोज कर रहा है, ठीक ना, बैक्टीरिया। तो बैक्टीरिया के अगर खोज कहे आपसे कि बैक्टीरिया के खोज किसने किया, तो आपको ध्यान देना है कि बैक्टीरिया की खोज करने वाले जो व्यक्ति हैं उनका नाम क्या है, वही लीवेनहॉक, जो कि अभी पिछले प्रश्न में ही हम आपको बताए हैं कि लीवेनहॉक जो है उन्होंने यहाँ पर किसका खोज किया था, बैक्टीरिया का खोज किया था सबसे पहले पहले। और बैक्टीरिया की खोज करने के कारण ही उनको हम लोग क्या कहते हैं, बैक्टीरिया की खोज करने के कारण ही हम लोग उनको यहाँ पे जो है सूक्ष्म जीव विज्ञान का जनक कहते हैं। और यहाँ पे ये भी आपको ध्यान देना है कि बैक्टीरिया जो है वो खोजा जाने वाला सबसे पहला सूक्ष्म जीव था, ठीक ना। इसमें अरस्तु के बारे में बताएं कि अरस्तु कौन है, तो ये जो है ये जंतु विज्ञान और जीव विज्ञान के जनक हैं, ठीक ना। बाकी रॉबर्ट हुक जो है, तो रॉबर्ट हुक ने सबसे पहले पहले एक मृत कोशिका की खोज करी थी, ठीक ना। रॉबर्ट हुक ने क्या किया था, मृत कोशिका का खोज किया था। और आपसे पूछे कि जीवित कोशिका का खोज, तो जीवित कोशिका का खोज करने वाला व्यक्ति भी कौन है, वही आपका ऑप्शन ए जो है ये लीवेनहॉक। तो लीवेनहॉक जो है इन्होंने सबसे पहले पहले जीवाणु कोशिका की खोज की, और जीवाणु कोशिका ही वो कोशिका थी जो सबसे पहली जीवित कोशिका थी, ठीक ना। तो यहाँ पे अगर पूछे कि जीवि, जीवित कोशिका की सबसे पहले पहले खोज किसने किया, तो लीवेनहॉक। और साथ ही साथ जीवाणु कोशिका की खोज सबसे पहले पहले किसने किया, तो लीवेनहॉक। अमृत कोशिका पूछेगा तो रॉबर्ट हुक हो जाएंगे। और लामार्क के बारे में हम आपको आज ही के वीडियो में बताएं कि लामार्क कौन है, तो लामार्क ने उपार्जित लक्षण का सिद्धांत दिया था, ठीक ना। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक ना। चलो बाबू आगे देखते हैं, अगला प्रश्न देखिए सब लोग। देखो अगला प्रश्न जो उसको ध्यान दो, कह रहा है कि चिकित्सकों को किसके सिद्धांतों की शपथ दिलाई जाती है। तो ध्यान दीजिए, यहाँ पर ऑप्शन ए में क्या दिया है, लिवेनहॉक, ऑप्शन बी में क्या दिया है, सैमुअल हनी, ऑप्शन सी में दिया है हिप्पोक्रेटस, और ऑप्शन डी में क्या दिया है, एडवर्ड जेनर, और लास्ट में ऑप्शन ई जो है वो कह रहा है कि एक से अधिक सही या फिर कोई सही नहीं। तो देखो ध्यान दो, जो इसमें हिप्पोक्रेटस हैं तो हिप्पोक्रेटस को ही मेन हम लोग यहाँ पर जो है चिकित्सा विज्ञान का जनक कहते हैं, हिप्पोक्रेटस को। और चूंकि चिकित्सा विज्ञान के जनक हिप्पोक्रेटस हैं और इसीलिए हिप्पोक्रेटस के ही नाम की शपथ या फिर सिद्धांतों की शपथ जो है वो जो भी डॉक्टर्स बनते हैं तो डॉक्टर्स को किसकी शपथ दिलाई जाती है, तो हिप्पोक्रेटस के जो सिद्धांत हैं उन सिद्धांतों की शपथ दिलाई जाती है, ठीक ना। तो यहाँ पे जो आपका ऑप्शन सी है वो क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, ध्यान दो सब लोग। अगला जो प्रश्न है वो कह रहा है, देखिए कि विश्व होम्योपैथ दिवस कब मनाया जाता है। तो देखिए विश्व होम्योपैथ दिवस की अगर बात करी जाएगी तो इसमें ध्यान देना है कि विश्व होम्योपैथ दिवस जो है ये आपको यहाँ पर ध्यान दीजिए कि ये 10 अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक ना। विश्व होम्योपैथ दिवस बाबू कब मनाया जाता है, तो ये 10 अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक ना। चलो तो ये हम उम्मीद करते हैं कि समझ में आ गया होगा। अब देखिए अगला प्रश्न देखिए, अगला जो प्रश्न है वो कह रहा है कि वसा का पाचन करने वाले एंजाइम कहलाते हैं, ठीक ना। देखो वसा का पाचन कर रहा है तो वसा का पाचन करने वाले अगर एंजाइम की बात की जाएगी तो इसमें ध्यान दीजिए, देखो इसमें ऑप्शन ए में दिया है एमाइलेज, बी में दिया है लाइपेज, ऑप्शन सी में दिया है प्रोटीएज। देखो प्रोटीएल यहाँ पर लिख दिया है लेकिन क्या होगा, प्रोटीएज होगा। तो ऑप्शन सी है प्रोटीएज और ऑप्शन डी में क्या दिया है, न्यूक्लिएज। तो आपको ध्यान देना है कि जब भी आप वसा की बात करिएगा तो देखिए वसा को ही हम लोग कहते हैं लिपिड, और लिपिड का पाचन करने वाले जो एंजाइम है उनको क्या कहते हैं, तो उनको हम लोग यहाँ पर कहते हैं लाइपेज, ठीक ना। तो वसा का पाचन करने वाला अगर एंजाइम पूछे तो वसा का पाचन करने वाला एंजाइम कौन होगा बाबू, तो ये हो जाएगा आपका लाइपेज। अब देखो इसमें इन सब का भी पोस्टमार्टम कर लेते हैं। लाइपेज क्या करेगा, वसा का पाचन। एमाइलेज जो है, एमाइलेज मेन स्टार्च का पाचन करता है, ठीक ना। प्रोटीएज जो है ये प्रोटीन के पाचन करने वाले जो भी एंजाइम्स होते हैं तो उन एंजाइम्स के ग्रुप को क्या कहते हैं, प्रोटीएज कहते हैं। यानी कि प्रोटीएज क्या होते हैं, ये प्रोटीन का पाचन करने वाले एंजाइम होते हैं, ठीक ना। और न्यूक्लिएज की बात की जाएगी तो न्यूक्लिएज जो है ये न्यूक्लिक अम्ल का पाचन करते हैं। समझ गए ना सब लोग। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगला जो प्रश्न है उसको ध्यान से देखिए सब लोग। अगला प्रश्न जो है वो कह रहा है कि वसा के पाचन के फलस्वरूप बनता है, यानी कि वसा का जब पाचन होगा तो क्या बनेगा, ठीक ना। तो देखो जब भी आपका वसा का पाचन होता है तो आपको ध्यान देना है कि वसा के पाचन के फलस्वरूप दो कंपाउंड बनते हैं, जिसमें से एक होता है वसा अम्ल और दूसरा होता है ग्लिसरॉल। यानी कि इसमें आपका ऑप्शन ए और बी दोनों सही है, यानी कि आपका इसमें ऑप्शन जो सी है वो बिल्कुल सही आंसर होगा, क्योंकि ऑप्शन सी में क्या करा है ए तथा बी, तो ए तथा बी दोनों इसमें सही होगा, ठीक ना। तो ऑप्शन सी इसमें बिल्कुल सही आंसर है। करेक्ट आंसर क्या है? ऑप्शन सी, समझ गया ना। अब चलो आगे देखते हैं, अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न कह रहा है कि पचे हुए भोजन का अवशोषण कहाँ होता है। ध्यान दो, क्या कर रहा है बाबू कि पचे हुए भोजन का अवशोषण कहाँ होता है। तो आप ध्यान दीजिए कि अगर पचे हुए भोजन के अवशोषण की बात की जाएगी तो आपको ध्यान रखना है कि पचे हुए भोजन का अवशोषण जो है वो कहाँ होता है, तो होता है मेन यहाँ पर इलियम में, क्योंकि इलियम में जो अंगुलीनुमा प्रवर्ध पाए जाते हैं जिनको हम लोग सूक्ष्म रसांकुर कहते हैं, तो उन्हीं सूक्ष्म रसांकुरों को हम लोग क्या कहते हैं भाई, उन सूक्ष्म रसांकुरों के द्वारा यहाँ पर मेन भोजन का अवशोषण किया जाता है, ठीक ना। भोजन में जो भी पोषक पदार्थ होते हैं उन पोषक पदार्थों का अवशोषण कहाँ किया जाता है, तो ये छोटी आंत का पार्ट है जिसका नाम है इलियम, और यहीं पर किया जाता है। तो ये भी प्रश्न पूछ सकता है कि इलियम किसका भाग है, तो इलियम किसका भाग है, ये छोटी आंत का भाग है, समझ गए ना। जो यहाँ पर ग्रहणी, जेजुनम और इलियम देख रहे हैं तो ये मेन मेन तीनों जो है वो किसका पार्ट है, ये छोटी आंत का पार्ट है। छोटी आंत तीन भागों में बटा होता है, जिसमें से एक होता है ग्रहणी, दूसरा होता है जेजुनम और तीसरा होता है इलियम, समझ गए ना। इलियम में मेन भोजन का अवशोषण होता है, और जेजुनम को याद रखना है कि जेजुनम जो है यहाँ पे भोजन का पाचन पूरा हो जाता है, ठीक ना। अब चलो आगे देखते हैं, अगला प्रश्न देखिए सब लोग। अगला जो प्रश्न है वो देखो, अगला प्रश्न आपका कह रहा है कि सूक्ष्म रसांकुर कहाँ पाए जाते हैं। प्रश्न को पढ़िए, क्या कह रहा है कि सूक्ष्म रसांकुर कहाँ पाए जाते हैं। ऑप्शन ए दिया है ग्रहणी, बी दिया है जेजुनम, सी दिया है इलियम और डी दिया है यहाँ पर अमाशय। तो देखो बाबू, इसमें ध्यान देना है कि अमाशय में तो सूक्ष्म रसांकुर होबे ना करेगा। अभी जस्ट आपको इससे पहले वाला प्रश्न के, में क्या बताया हम कि इलियम में भोजन का अवशोषण किया जाता है, और इलियम में भोजन का अवशोषण किसके द्वारा होता है, तो मेन जो सूक्ष्म रसांकुर हैं इन सूक्ष्म रसांकुरों के द्वारा ही होता है। तो इसमें ऑप्शन सी क्या होगा, इलियम, यानी कि इलियम में ही क्या पाए जाते हैं, सूक्ष्म रसांकुर, और यही सूक्ष्म रसांकुर जो है वो भोजन का अवशोषण करते हैं, समझ गए ना। चलो आगे देखते हैं, अगला प्रश्न देखिए सब लोग। देखो अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न कह रहा है कि छोटी आंत तथा बड़ी आंत का संयोजन स्थल कहलाता है। देखिए छोटी आंत और बड़ी आंत का संयोजन स्थल के बारे में कह रहा है। तो जब भी आपसे कहे कि छोटी आंत और बड़ी आंत का संयोजन स्थल, तो आपको ध्यान देना है कि इस पार्ट को हम लोग क्या कहते हैं, इसको कहते हैं सीकम। तो इसमें आपका जो ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल सही आंसर होगा। करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए सीकम जिसे कहते हैं, ठीक ना। तो सीकम क्या है, ये छोटी आंत और बड़ी आंत का ज्वाइंट होता है, ठीक ना। चलो आगे देखते हैं, अगला देखो, अगला प्रश्न कह रहा है कि मल में गंध किसके कारण होता है, ठीक ना। प्रश्न पढ़िए, प्रश्न कह रहा है कि मल में गंध किसके कारण होता है। ऑप्शन ए में दिया है इंडोल, और ऑप्शन बी में दिया है एस्केटॉल, ऑप्शन सी में दिया है ए तथा बी दोनों, और ऑप्शन डी जो है इसमें दे रहा है आपका इनमें से कोई नहीं या फिर एक से अधिक सही। तो देखो बाबू, आपको ध्यान देना है कि जब भी आपसे कहे कि मल में गंध, तो मल में गंध का कारण दोनों है, ए और बी दोनों है। तो इस तरह से इसमें आपका ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक ना, ए तथा बी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला जो प्रश्न है उसको ध्यान से समझो, बीसवां प्रश्न। और बीसवां प्रश्न कह रहा है कि अपचे भोजन से जल, यहाँ पर देखो जब दे दिया है, लेकिन यहाँ पर क्या होगा बाबू, तो यहाँ पर ध्यान देना है कि यहाँ पर क्या होगा, जल, ठीक ना, कि जल का अवशोषण कहाँ किया जाता है। तो देखो अपचे भोजन से अगर पूछे कि जल का अवशोषण कहाँ होता है, तो अपचे भोजन से जो जल का अवशोषण होता है वो ध्यान दीजिए कि वो बड़ी आंत में होता है। और बड़ी आंत का कौन सा पार्ट, तो बड़ी आंत जो है वो दो भागों में, तीन भाग होते हैं, जिसमें से सीकम, कोलन और रेक्टम होते हैं। तो जिसमें से आप कोलन देख रहे हैं, तो इस कोलन, कोलन में ही क्या होता है, कोलन में ही मेन जो है अपचे भोजन से जल का अवशोषण किया जाता है, समझ गए ना। तो अगर आपसे प्रश्न पूछे कि अपचे भोजन से जल का अवशोषण कहाँ किया जाता है, तो आपका आंसर क्या होना चाहिए, आपका आंसर होना चाहिए कोलन, ठीक ना। अब देखो ये जो रेक्टम है, रेक्टम को हम लोग क्या कहते हैं, मलाशय। भोजन का अवशोषण होने के बाद में मेन, सॉरी, जो जल है तो जल का अवशोषण होने के बाद में जो मेन जो अपचा भोजन बच जाता है वही मल के रूप में जाके कहाँ स्टोर हो जाता है, रेक्टम में, जहां से समय समय पर उसको शरीर से बाहर निकाला जाता है, ठीक ना। चलो आगे देखते हैं अगला प्रश्न। तो अगला प्रश्न बाबू देखो ध्यान से, कह रहा है इक्कीसवां प्रश्न कि अपचा भोजन अस्थायी रूप से कहाँ संचित रहता है। तो देखो अभी जस्ट हम आपको बताए हैं कि अपचा भोजन जो है वो कहाँ पे स्टोर होगा, तो वो रेक्टम में होता है, ठीक ना। तो इसमें आपका सही आंसर क्या होगा, तो इसमें सही आंसर जो आपका हो जाएगा रेक्टम, ठीक ना। चलो आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगला जो प्रश्न वो देखो कह रहा है कि पाचक एंजाइम किससे बने होते हैं। प्रश्न को समझिएगा, क्या कह रहा है कि पाचक एंजाइम जो है मूल रूप से किससे बने होते हैं। तो आपको ध्यान देना है कि चाहे पाचक एंजाइम की बात करी जाएगी और चाहे हार्मोन की बात करी जाएगी, तो पाचक एंजाइम और हार्मोन ये दोनों किससे बने होते हैं, तो ये दोनों जो ये प्रोटीन से बने होते हैं, ठीक ना। तो ये आपको याद रखना है कि इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा प्रोटीन, ठीक ना। चलो आगे देखते हैं अगला प्रश्न देखिए। अगला जो प्रश्न है आपका वो कर रहा है कि मानव शरीर में, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग कहाँ संपन्न होता है। तो देखो बाबू, पाचन करे वाला मेन पार्ट कौन कौन होता है? तो पांच, पाचन करे वाला मेन पार्ट कौन कौन है? तो वो है आपका मेन, देखिए सबसे पहले पहले स्टार्ट होता है मुख्य गुहा में, इसके बाद में पाचन की क्रिया होती है आमाशय में, और उसके बाद होता है छोटी आंत में। तो सबसे ज्यादा समय तक अगर पूछे कि सबसे ज्यादा समय तक भोजन पाचन के दौरान कहाँ रहता है, तो ये आपका आंसर क्या होगा? ये आपका हो जाएगा छोटी आंत। छोटी आंत में सबसे ज्यादा समय तक मेन जो है भोजन पाचन के दौरान रहता है, ठीक ना, ये आपको याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं, अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न कह रहा है कि मानव की पाचन नली कितने फीट लंबी होती है? तो मा, मानव के पाचन नली की बात करी जाएगी तो ये देखो, ये जो है तकरीबन 8 से 10 मीटर जो है वो लंबा होता है, ठीक ना। मानव की पाचन नली जो है वो लगभग कितना मीटर लंबा होता है? तो मीटर में कितना होता है? 8 से 10 मीटर। यानी कि अगर फीट में पूछे तो फीट में आप खुद समझ जाइए कि 8 मीटर है, यानी कि आठ तेरी के चौबीस, चौबीस यानी कि 8 से 10 मीटर। और अगर 10 मीटर लीजिएगा तो क्या हो जाएगा, 10 तीन तीस, यानी कि 30 से मतलब 32 मीटर जो है ये लगभग इसकी लंबाई होती है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर अगर पूछे कि फीट में, तो फीट में क्या हो जाएगा, फीट में हो जाएगा इसका 32 मीटर। पूरे आहार, पूरे पाचन नली की बात कर रहे हैं, आहार नाल के। देखो पाचन नली को ही क्या कहते हैं, आहार नाल भी कहते हैं। तो आहार नाल जो है इसका पूरा लंबाई क्या होगा, लगभग 32 फीट या फिर 8 से 10 मीटर होगा। और देखो, और उसके बाद में अगर पूछे छोटी आंत, तो छोटी आंत जो है उसका लगभग 6 से 8 मीटर होता है, या फिर अगर फीट में पूछे तो लगभग 22 से 25 फीट होता है। समझ गए ना। चलो आगे देखते हैं, अगला देखते हैं बाबू, अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न कह रहा है देखिए कि शरीर के लिए एंजाइम आवश्यक होते हैं। प्रश्न पढ़िए, क्या कह रहा है कि शरीर के लिए एंजाइम आवश्यक होते हैं क्योंकि क्योंकि अब देखो ऑप्शन ए कह रहा है कि ये शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं, तो बिल्कुल नहीं, शरीर को ऊर्जा ये लोग प्रदान नहीं करता है, एंजाइम से शरीर को कोई ऊर्जा नहीं मिलता है, समझ गए ना। अब देखो अगला ऑप्शन बी कह रहा है कि ये तंत्रिका क्रियाओं को नियंत्रित करते हैं, ये भी गलत है, तंत्रिका क्रिया से इनका दूर दूर तक कोई रिश्ता नहीं है। अगला कह रहा है कि ये शरीर के, शरीर के रचनात्मक भाग हैं, कोनो काम नहीं इसका, शरीर का रचना जो है शरीर की रचना में भी भाग नहीं लेता है, तो फिर करता क्या है, तो लास्ट में ऑप्शन डी जो है आप देख रहे हैं इसका सही आंसर होगा। जो भी एंजाइम होते हैं तो एंजाइम शरीर में होने वाली जो भी जैव रासायनिक क्रियाएं होती हैं तो उन जैव रासायनिक क्रियाओं को जो है मेन ये तेजी प्रदान करते हैं, उत्प्रेरित करते हैं, समझ गए ना। तो जैव रासायनिक क्रियाओं के उत्प्रेरक के रूप में कौन कार्य करता है, तो ये आपका हो जाएगा एंजाइम, समझ गए ना, समझ में आ गया सबको। अब देखो अगला प्रश्न, अगला प्रश्न कह रहा है कि अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं। ध्यान से समझो, क्या कह रहा है कि अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं। तो इसमें आपको ध्यान देना है कि ऑप्शन दे, ऑप्शन दे रहा है, ऑप्शन ए में बड़ी आंत, ऑप्शन बी दे रहा है मुंह, ऑप्शन सी में दे रहा है पेट और ऑप्शन डी में दे रहा है छोटी आंत। तो देखो पोषक तत्व को रक्त में अवशोषित करने की बात करी जाएगी तो वही बात हुआ जो हम आपको बताए थे कि जो इलियम होता है तो इलियम में क्या होता है, भोजन का अवशोषण, और भोजन में क्या होता है, पोषक तत्व में होता है जी। तो यहाँ पर पोषक तत्व जो है वो रक्त में अवशोषित कहाँ से होते हैं, तो ये यहाँ पर देखिए इलियम किसका पार्ट होता है, तो छोटी आंत का इलियम में होता है। अगर देखो यहाँ पर अगर इलियम दिया होता है तो इलियम होता है, लेकिन दिया क्या है, छोटी आंत। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, छोटी आंत, क्योंकि जो इलियम है वो इलियम किसका पार्ट है, तो इलियम मेन छोटी आंत का ही पार्ट है, समझ गए ना। तो हम उम्मीद करते हैं कि यह भी आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं बाबू, सब लोग ध्यान दो। चलो बाबू अगला जो है, अगला हम आपको बताते हैं, ध्यान दीजिए सब लोग। अगले प्रश्न पे हम लोग बढ़ते हैं। ओ सॉरी, देखो अगला जो प्रश्न है उसको ध्यान से आप लोग समझिए, थोड़ा सा रुक जाओ बाबू। अगला जो प्रश्न है उसको देखिए। अगला प्रश्न जो है वो आपसे कह रहा है कि मानव के अमाशय में अम्ल एक्स उत्पन्न होता है। देखो मानव अमाशय की बात करी जा रही है और कह रहा है कि मानव के अमाशय में अम्ल एक्स उत्पन्न होता है जो भोजन के पाचन में सहायक है। तो एक्स है, देखो इसमें कह रहा है कि मानव का आमाशय जो उसमें एगो अम्ल उत्पन्न होता है और वो अम्ल क्या कर रहे हैं, भोजन का पाचन कर रहा है। तो देखो भाई आपको जैसा कि हम आपको वीडियो में जो हम आपको लेक्चर अपलोड किए हुए पाचन तंत्र का, तो उसमें बताए हैं कि जो अमाशय है, अमाशय में मुख्य जो पदार्थ स्रावित होते हैं, मेन जो स्राव होता है वो होता है जठर रस का, और उस, उस जठर रस में कुछ एंजाइम्स पाए जाते हैं जिसमें से एक जो है आपका एचसीएल हो जाता है, इसके बाद में हो जाता है आपका पेप्सिन, रेनिन और श्लेष्मा। ये सारे के सारे जो एंजाइम्स हैं वो स्रावित होते हैं कहाँ से, तो ये होते हैं मेन आपका अमाशय से, ठीक ना। तो यहाँ पर पूछ क्या रहा है, यहाँ पे प्रश्न पूछ रहा है कि अम्ल कौन सा स्रावित होता है। तो अम्ल क्या है, HCl। तो HCl को क्या कहते हैं बाबू, तो उसी को हाइड्रोक्लोरिक अम्ल कहते हैं। तो इसमें आपका सही आंसर क्या होगा, तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, यानी कि ऑप्शन सी। समझ गए ना। चलो अगला देखते हैं, अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न कह रहा है कि पाचन क्रिया में प्रोटीन निम्न में से किसमें बदल जाते हैं, ठीक है ना। देखो कह रहा है किसमें बदल जाता है, कौन, तो प्रोटीन। तो देखो बाबू जब भी प्रोटीन का पाचन होता है तो प्रोटीन का पाचन मेन स्टार्ट हो जाता है आपका जो है अमाशय में, और अमाशय में प्रोटीन का पाचन जो है वो पाचन के दौरान किसमें बदलता है, पेप्टोन में। और पेप्टोन से फिर जब वो छोटी आंत में जाता है पेप्टोन के रूप में, तो वहां पर जा करके वो बदल जाता है और माने उसका पाचन होता है पूरा, और पाचन पूर्ण होने के बाद में वो किसमें बदल जाता है, वो एमिनो अम्ल में बदल जाता है। तो इसमें आपका सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी, यानी कि एमिनो अम्ल। देखो प्रोटीन जो है, प्रोटीन एमिनो अम्ल का ही बहुलक भी है। तो जब एमिनो अम्ल के बहुलक है तो जब टूटेगा तो क्या बनेगा, एमिनो अम्ल बनाएगा। तो इस तरह से इसका सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी, यानी कि एमिनो अम्ल। ठीक है, चलो अगला देखते हैं। अगला प्रश्न देखो। अगला प्रश्न बाबू कह रहा है कि निम्नलिखित में से वह कौन सा अंग है जो ग्लाइकोजन के रूप में शर्करा को जमा करता है। बात को समझिए, प्रश्न क्या कर रहा है कि निम्नलिखित में से वह कौन सा अंग है जो ग्लाइकोजन के रूप में शर्करा को जमा करता है। ग्लाइकोजन के रूप में किसको जमा करवा रहा है, शर्करा को, कार्बोहाइड्रेट को। तो देखो, अगर ग्लाइकोजन के रूप में शर्करा को जमा करने की बात करी जाएगी तो इसमें आपको ध्यान देना है कि जो यकृत है, तो यकृत में ही देखो, जब हम देखो हम लोग कार्बोहाइड्रेट लेते हैं तो कार्बोहाइड्रेट जो है मेन पाचन के बाद में ग्लूकोज में बदलता है, और ग्लूकोज की मात्रा जब हमारे बॉडी में अधिक हो जाती है तो वो ग्लूकोज जा करके और ग्लाइकोजन में बदल जाता है, ठीक है ना, ग्लाइकोजन में। और वहीं ग्लाइकोजन क्या होता है कि ग्लाइकोजन जा करके और जो हमारा लीवर है, जो यकृत है, उस यकृत में जा करके और संचित हो जाता है, समझ गया ना। तो मेन यहाँ पे आंसर क्या होगा, यकृत यानी कि लीवर, ऑप्शन डी इसमें सही आंसर होगा, समझ गया ना। चलो आगे देखो, अगला जो प्रश्न है उसको देखिए सब लोग। अगला प्रश्न कह रहा है कि पित्त निम्न में से किसके द्वारा स्रावित किया जाता है। देखो पित्त के बारे में कहा जा रहा है, पित्त रस, कि पित्त रस जो है वो किसके द्वारा स्रावित किया जाता है। तो पित्त रस को आपको ध्यान देना है कि देखिए यहाँ पर यकृत जो है, इस यकृत के द्वारा ही पित्त रस का स्राव किया जाता है, ठीक ना। और पित्त रस का स्राव यकृत के द्वारा किया जाएगा। इसके बाद में ये जो स्राव है ये निकल करके यकृत से और जमा कहाँ रहता है, तो जमा रहता है पित्ताशय में। तो देखो अगर प्रश्न पूछे कि पित्त रस का स्राव कहाँ से होता है तो क्या हो जाएगा, यकृत होगा। यानी कि देखिए इसका सही आंसर क्या है, तो सही आंसर इसका होगा यकृत, समझ गया ना। लेकिन यही अगर अगर आपका प्रश्न पूछ देता है कि पित्त रस जमा कहाँ रहता, कहाँ रहता है, संग्रहित कहाँ रहता है, तो पित्त रस जो है वो जमा कहाँ रहता है, वो रहता है पित्ताशय में। तो अगर पूछे निकलता कहाँ से पित्त, तो होगा आंसर यकृत। लेकिन अगर पूछे आपसे कि जमा कहाँ रहता है तो अब क्या हो जाएगा, तो जमा रहता है ये मेन आपका पित्ताशय में, समझ गया ना। तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न बाबू कह रहा है कि पित्त जमा रहता है, तो वहीं अभी जस्ट हम आपको बताया ही है कि पित्त जमा कहाँ रहता है, तो ये पित्ताशय में जमा रहता है, समझ गया ना। पित्त कहाँ जमा रहता है, तो ये पित्ताशय में जमा रहता है। चलो अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि पित्त का प्रमुख कार्य है। तो देखो बाबू, पित्त के अगर कार्य कहे तो इसमें आपको ध्यान देना है कि पहला ऑप्शन क्या दे रहा है कि वसा का वसा अम्ल तथा ग्लिसरॉल में परिवर्तन, तो ये नहीं होगा। आपको ध्यान रखना है कि वसा अम्ल और ग्लिसरॉल में परिवर्तन जो है वो किसको, किसके द्वारा किया जाता है, तो वो लाइपेज एंजाइम के द्वारा किया जाता है, पित्त के द्वारा नहीं किया जाता है, ठीक ना। अब देखो अगला कह रहा है कि वसा अम्ल तथा ग्लिसरॉल का वसा में परिवर्तन, बिल्कुल नहीं, ये भी नहीं होगा।
अब देखो तीसरा इसमें ऑप्शन सी क्या कह रहा है कि वसा का पायसीकरण। तो ये जो आपका आंसर है ये बिल्कुल सही है, यानी कि इसमें ऑप्शन सी जो है वही आपका सही आंसर होगा, ठीक ना। पित्त क्या करता है, तो पित्त जो है वो वसा का पायसीकरण करता है। भोजन में जो भी वसा रहेगा उस वसा का पायसीकरण कौन करेगा, तो वसा का पायसीकरण करता है पित्त। समझ गए ना। चलो अगला देखते हैं। अगला देखो बाबू, अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। और अगला प्रश्न बाबू सब लोग ध्यान दो यहाँ पर। अगला प्रश्न जो है आपका वो कह रहा है कि निम्न में से कौन सा एंजाइम ग्लूकोज को इथेनॉल में परिवर्तन करने को प्रेरित करता है। तो देखो अगर आपसे पूछे कि ग्लूकोज को इथेनॉल के रूप में परिवर्तन करने की बात करी जाएगी तो इसमें आपको ध्यान देना है कि ऑप्शन ए क्या दे रहा है जाइमेज, ऑप्शन बी दे रहा है इन्वर्टेज, ऑप्शन सी दे रहा है माल्टेज और ऑप्शन डी दे रहा है डायस्टेज। तो देखो जो इसमें आप देख रहे हैं जाइमेज एंजाइम, तो इस जाइमेज एंजाइम के द्वारा ही क्या होता है, इथेनॉल जो है, इथेनॉल को हम लोग ग्लूकोज में सॉरी ग्लूकोज जो है ग्लूकोज को इथेनॉल में परिवर्तित किया जाता है। मेन ये प्रोसेस जो है वो ईस्ट में होता है, समझ गए ना। ये किस में होता है, ईस्ट में होता है, ठीक है। अब देखिए अगला जो प्रश्न है उसकी तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न आपका कह रहा है कि जैविक तंत्र में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने में उत्तरदायी पदार्थ है। तो देखो आज ही के वीडियो में आपको एंजाइम के बारे में बताए हैं कि एंजाइम जो है वो क्या होता है, जैव रासायनिक क्रियाओं का उत्प्रेरक होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए कि इसमें ऑप्शन ए दिया है बैक्टीरिया, ऑप्शन बी दिया है डीएनए, ऑप्शन सी दिया है एंजाइम और ऑप्शन डी दिया है प्रोटीन। तो देखो अगर BPSC के एग्जाम दोगे तो उसमें जो है तुम्हारा ऑप्शन ई हो जाएगा, क्योंकि प्रोटीन क्या है, देखो एंजाइम भी क्या एक प्रकार के प्रोटीन है, ठीक ना। तो ये मेन है, तो ध्यान देना है कि इसमें आपका सही आंसर क्या होगा, एंजाइम। एंजाइम जो है, एंजाइम ही क्या करता है, एंजाइम जो है वो जैव रासायनिक क्रियाओं को उत्प्रेरित करता है, तेज करता है, समझ गया ना। तो इसमें आपका सही आंसर क्या होगा, तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा एंजाइम, यानी कि ऑप्शन सी, ठीक है। चलो अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है आपसे, अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्न में से किस एक की उत्पत्ति यकृत का कार्य है। देखो प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से कौन ऐसा जो पदार्थ है उसका मतलब स्राव जो है या उत्पत्ति जो है वो यकृत के द्वारा किया जाता है। तो ध्यान देना है आपको, इसमें ऑप्शन दे रहा है, ऑप्शन ए में दे रहा है लाइपेज, ऑप्शन बी में दे रहा है यूरिया, ऑप्शन सी में दे रहा है श्लेष्मा और ऑप्शन डी में दे रहा है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। देखो ये यूपीपीसीएस का मेन पूछा हुआ प्रश्न है, ठीक ना।
और इसमें आपको ध्यान देना है कि जब भी बात करी जाएगी कि मतलब मेन जो है आपका कि यकृत के द्वारा किसका स्राव किया जाता है, तो आप देखिए यकृत जो है वो मेन जो है वो आ, मतलब आ, वसा के पाचन के लिए उत्तरदायी होता है। और वसा का पाचन करने वाला एंजाइम यहाँ पर कौन सा है, तो वो है मेन यहाँ पर लाइपेज, यानी कि ऑप्शन ए जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो आप लोग जो है आपको अगर प्रश्न का आंसर पता है तो आप उसको आंसर करते रहिए, ठीक है ना, जिससे कि आप लोग का मेन ये भी पता चलेगा कि आप कितने प्रश्न जो है खुद से सही कर पाते हैं, ठीक है ना। बाकी जो है हम तो यहाँ पर बताएंगे ही। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, सब लोग ध्यान दीजिए। अगला जो प्रश्न है वो ध्यान से सब लोग समझो। अगला प्रश्न आपका कह रहा है कि मानव तंत्र में कौन सा एक पाचक एंजाइम नहीं है। बात को समझिए, क्या कह रहा है कि मानव तंत्र में कौन सा एक पाचक एंजाइम नहीं है। तो यहां पर ध्यान देना है कि इसमें ऑप्शन ए दे रहा है ट्रिप्सिन, ऑप्शन बी दे रहा है गैस्ट्रिन, ऑप्शन सी दे रहा है टाइलिन और ऑप्शन डी दे रहा है यहां पर पेप्सिन। तो देखो ये पेप्सिन जो है, पेप्सिन आपका निकलता है आमाशय में, तो ये भी क्या है, एंजाइम है। ट्रिप्सिन जो है ये आपका अग्नाशयी रस में पाया जाता है, अग्नाशय से निकलता है और छोटी आंत और आंत्र ग्रंथि से निकलता है, तो ये भी क्या है, एंजाइम है, ये भोजन का पाचन करता है। टाइलिन जो है, टाइलिन भी क्या करता है, तो टाइलिन मेन जो है ये मुख गुहा में निकलता है, लार में पाया जाता है, ये भी क्या है, एंजाइम है। लेकिन जो गैस्ट्रिन की बात करी जाएगी तो गैस्ट्रिन क्या है बाबू, तो गैस्ट्रिन यहाँ पर जो है ये एंजाइम ना होकर के क्या है, हार्मोन है। तो यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर क्या होगा आपका, ऑप्शन बी जो है ये यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है ना। इसमें सही आंसर क्या होगा बाबू, तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी। क्लियर है सबका, सबको समझ में आ रहा है ना? चलो आगे देखते हैं। तो ऑप्शन बी इसमें बिल्कुल सही होगा, बाकी तीनों क्या है, एंजाइम है। चलिए अगला देखते हैं। अगला प्रश्न देखो बाबू, अगला जो प्रश्न है वो कह रहा है आपसे कि निम्न में से कौन सा लार की सहायता से पच जाता है। यानी कि लार ग्रंथि में जो एंजाइम्स पाए जाते हैं तो उन एंजाइम्स के द्वारा कौन सा यहाँ पर जो पोषक पदार्थ है वो पच जाता है। तो देखो ऑप्शन ए दे रहा है प्रोटीन, ऑप्शन बी दे रहा है यहाँ पे स्टार्च, ऑप्शन सी दे रहा है रेशे। रेशा का मतलब यहाँ पर सेलुलोज समझना, ठीक ना, क्योंकि रेशे किससे बने होते हैं, सेलुलोज से बने होते हैं। और ऑप्शन डी दे रहा है यहाँ पे उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर ध्यान देना है कि प्रोटीन जो है, तो प्रोटीन का पाचन किसके द्वारा किया जाता है, तो प्रोटीन का पाचन मेन जो है ये किया जाता है पेप्सिन के द्वारा। और ये पेप्सिन कहाँ निकलता है बाबू, पेप्सिन निकलता है मेन ये अमाशय में, ठीक ना, लार में नहीं होता है। बाकी जो है स्टार्च की बात की जाएगी तो यही स्टार्च जो है, इस स्टार्च का पाचन किसके द्वारा किया जाता है, तो स्टार्च का पाचन लार के द्वारा किया जाता है। लार में एक एंजाइम पाया जाता है जिसका नाम होता है टाइलिन।
टाइलिन को हम लोग क्या कहते हैं? टाइलिन को हम लोग एमाइलेज भी कहते हैं। तो उसी एंजाइम के द्वारा आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर किसका पाचन किया जाता है। तो टाइलिन या जो एमाइलेज एंजाइम है उसी के द्वारा स्टार्च का पाचन किया जाता है। और ये एंजाइम कहाँ पाए जाते हैं? ये एंजाइम पाए जाते हैं लार में। तो इसमें आपका ऑप्शन बी जो है ये बिल्कुल सही होगा, ठीक है ना। चलो अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए, कह रहा है कि यकृत एवं मांसपेशियों में ऊर्जा जमा रहती है। यकृत एवं मांसपेशियों में ऊर्जा जमा रहती है। ऑप्शन ए कह रहा है कि कार्बोहाइड्रेट के रूप में, ऑप्शन बी कह रहा है वसा के रूप में, ऑप्शन सी कह रहा है प्रोटीन के रूप में और ऑप्शन डी कह रहा है ग्लाइकोजन के रूप में। तो देखो हम आपको बताए हैं कि जो ग्लूकोज की मात्रा अधिक हो जाती है तो वही ग्लूकोज की अधिक मात्रा जो है किसमें बदल जाती है? ग्लाइकोजन में। और ये मेन जा करके और यकृत में मेन जा करके और स्टोर रहता है। तो यकृत और पेशियां दोनों जो है यहाँ पर दोनों में कौन स्टोर रहता है बाबू? तो ये होगा आपका ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन के रूप में मेन ऊर्जा जो है वो कहाँ संचित रहता है? तो यकृत एवं मांसपेशियों में रहता है। समझ गए ना। चलो, और यहाँ पर यह भी ध्यान देना है कि चूंकि ये सारे के सारे जो प्रोसेसेस जो है ये यकृत में किए जाते हैं, इसीलिए यकृत को मेन हम लोग यहाँ पर जैविक जो शरीर है, जीवों के शरीर का मेन हम लोग यहाँ पर रसायन घर कहते हैं। तो जीव शरीर का रसायन घर किसे कहा जाता है बाबू? जंतु शरीर का, तो वो हो जाएगा आपका यहाँ पे यकृत। समझ गए ना। चलिए आगे देखते हैं बाबू। अगला जो प्रश्न है वो देखिए, कह रहा है कि ग्लूकोज का सूत्र है। तो ये बाबू ये जो है इसको तो सबको बनाना चाहिए, इसमें तो ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। देखो इसमें आपका ऑप्शन ए जो है वो कह रहा है कि C six H twelve O six, option B कह रहा है कि C six H ten O five, ये नहीं होगा आपका। बाकी कह रहा है ऑप्शन सी में कि C six H twenty two और ओ इलेवन, ये भी नहीं होगा। और ऑप्शन डी कह रहा है कि C six H six O six, ये भी नहीं होगा। तो यहाँ पे आपका बिल्कुल सही आंसर क्या होगा? तो इसमें बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका C six H twelve O six, जो ऑप्शन ए है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न जो है वो पढ़िए, कह रहा है कि निम्न में से कौन सा एंजाइम प्रोटीन का पाचन करता है। तो देखो प्रोटीन के पाचन करने की बात करी जाएगी तो यहाँ पर ध्यान देना है कि प्रोटीन का पाचन करने वाले जो एंजाइम है उनको हम लोग क्या कहते हैं? पेप्सिन। पेप्सिन के द्वारा मेन प्रोटीन का पाचन शुरू होता है और प्रोटीन के पाचन में मेन पेप्सिन के अलावा और भी एंजाइम जरूरी होते हैं, जिसमें से आपका जो है यहाँ पे ट्रिप्सिन हो जाएगा, ट्रिप्सिन के अलावा जो है काइमोट्रिप्सिन हो जाएगा। तो ये भी एंजाइम जो है वो क्या करते हैं, तो वो यहाँ पर जो है प्रोटीन के पाच, पाचन में मेन सहायक होते हैं। पेप्टाइडेज होता है। तो ये सारे के सारे एंजाइम प्रोटीन, देखो प्रोटीन के पाचन के लिए कौन कौन उत्तरदायी है, तो ये हो जाएगा पेप्सिन, इसके बाद में ट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन, पेप्टाइडेज। तो ये पूरा का पूरा क्या है, ये सबके सब जो है ये प्रोटीन के पाचन में सहायक होता है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। लैक्टेज जो है, लैक्टेज में आपको ध्यान देना है कि लैक्टेज यहाँ पर जो लैक्टोज होता है ना, जो दूध होता है, तो दूध में जो लैक्टोज पाया जाता है तो उसका पाचन कौन करता है, लैक्टेज करता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
अगला प्रश्न बाबू देखो सब लोग, अगला प्रश्न देखिए कह रहा है कि भोजन के पाचन के समय HCl से अमाशय की दीवार को सुरक्षा कौन प्रदान करता है। तो देखो यहाँ पर ध्यान देना है कि जब भी यहाँ पर अमाशय की बात करी जाएगी तो अमाशय में तीन मेन जो है चार एंजाइम्स निकलते हैं, जिसमें से एक हो जाता है आपका रेनिन, एक हो जाता है श्लेष्मा, एक हो जाता है आपका पेप्सिन और एक हो जाता है यहाँ पे HCl। तो देखो यहाँ पर पूछ रहा है कि HCl से अमाशय की दीवार को सुरक्षा करना है। तो देखिए HCl क्या है, अम्ल है और उससे सुरक्षा करना जरूरी होता है, क्योंकि ये क्या है, ये जो है मेन आपका स्किन जो है ना, मतलब अंदर क्या है, एपिथेलियल टिश्यू पाया जाता है, तो उस टिश्यू को मेन अम्ल से खतरा होता है, उस खतरे को कम करने के लिए उसमें क्या निकलता है, तो श्लेष्मा। यानी कि अगर आपसे पूछे कि अमाशय की दीवार जो है, तो अमाशय की दीवार को सुरक्षा कौन प्रदान करेगा, तो ये कौन होता है, श्लेष्मा। श्लेष्मा एक चिकना पदार्थ होता है जो भोजन के पाचन के समय जाकर के अमाशय की जो मेन जो आंतरिक दीवार है, तो उस आंतरिक दीवार में जाकर के चिपक जाता है, चारों तरफ फैल जाता है, जिससे HCl जो है वो अमाशय की दीवार को टच नहीं कर पाता है। समझ गए ना। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बाबू बढ़ते हैं। देखो अगला जो आपका प्रश्न है वो क्या कह रहा है, आप बात को समझिए। देखिए कह रहा है कि अम्लीयता का कारण है, यानी कि एसिडिटी जो होता है, तो एसिडिटी का कारण पूछ रहा है कि एसिडिटी का कारण क्या होता है। तो देखो एक आपका एसिडिटी हो गया और एक होता है आपका यहाँ पे अल्सर। क्या होता है, एक होता है आपका अल्सर। तो देखो ये दोनों को हम आपको यहीं पे बता दे रहे हैं। देखिए एसिडिटी की अगर बात करें तो आपको ध्यान देना है कि एसिडिटी उस स्थिति में हमारे बॉडी में होता है जब हमारे बॉडी में जो अमाशय है, तो उस अमाशय में अगर HCl की मात्रा जब बढ़ जाती है बहुत ज़्यादा, तो HCl की मात्रा बढ़ने के कारण क्या होता है, एसिडिटी होता है। समझ गए ना। HCl की मात्रा जब अमाशय में बढ़ जाती है तो उसके कारण क्या होता है, उसके कारण यहाँ पे जो है एसिडिटी उत्पन्न होता है, जिसे हम लोग कहते हैं ना कि पेट में गैस बन गया है, तो वही क्या है, उसी को एसिडिटी या फिर अम्लीयता कहते हैं। तो अम्लीयता उत्पन्न होने का कारण क्या है, अमाशय में HCl अम्ल का अधिक हो जाना, ठीक ना। तो यहाँ पे ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। अब देखो, लेकिन वहीं अगर आपसे पूछे कि भैया अल्सर किसके कारण होता है, तो अगर अल्सर पूछे तो इसके लिए आपका यहाँ पर ध्यान देना है कि अल्सर का कारण क्या है कि अमाशय में कभी-कभी श्लेष्मा कम मात्रा में निकलता है और श्लेष्मा के कम मात्रा में निकलने के कारण HCl जो है अमाशय की दीवार को टच कर जाता है और फिर उस स्थिति में वो क्या करेगा, अमाशय की दीवार को क्षति पहुंचाता है और उसमें घाव उत्पन्न कर देता है, और उस घाव को ही हम लोग क्या कहते हैं, उस घाव को यहाँ पे हम लोग अल्सर कहते हैं या फिर पेप्टिक अल्सर कहते हैं। समझ गए ना। तो देखो अगर अल्सर पूछे तो अल्सर का आंसर क्या होगा, अल्सर का होगा मेन रीजन कि श्लेष्मा का कम निकलना, ठीक है ना, ये होगा अल्सर का रीजन। लेकिन अगर पूछे कि एसिडिटी का रीजन, तो एसिडिटी कब होता है, एसिडिटी जो है, एसिडिटी जब HCl की मात्रा अमाशय में बढ़ जाती है तो अमाशय में HCl की मात्रा बढ़ने के कारण एसिडिटी उत्पन्न होता है, ठीक है। चलो तो इसमें ऑप्शन बी जो आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। आगे देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न आपसे कह रहा है कि निम्न में से कौन छोटी आंत का भाग नहीं है। देखो यहाँ पे ऑप्शन ए दे रहा है कार्डियक, कार्तिक लिख दिया है, लेकिन ये क्या है बाबू, ये है आपका कार्डियक। क्या है ये, क्या है बाबू, ये है कार्डियक, ठीक है ना, कार्डियक है। तो देखो इसमें ऑप्शन ए दिया है कार्डियक, ऑप्शन बी दिया है ड्यूडेनम, ऑप्शन सी दिया है जेजुनम और ऑप्शन डी दिया है इलियम। तो देखो यहां पर आपको ध्यान देना है कि यहां पर ड्यूडेनम, जेजुनम और इलियम ये तीनों किसका पार्ट है, ये तीनों छोटी आंत का पार्ट है। लेकिन जो आप यहाँ पे कार्डियक देख रहे हैं या फिर ऑप्शन ए जो है, ये ऑप्शन ए जो कार्डियक है, ये कार्डियक किसका पार्ट है, तो कार्डियक जो है ये मेन आपका जो है, ये मेन जो है ये अमाशय का भाग होता है। अमाशय के तीन भाग होते हैं, कार्डियक, पाइलोरिक और फुंडिक। तो ये जो है कार्डियक किसका पार्ट हुआ, ये अमाशय का पार्ट हुआ। तो चूंकि पूछ रहा है कि छोटी आंत का भाग नहीं है, तो यहाँ पे कार्डियक जो ये क्या है, ये छोटी आंत का भाग नहीं है बल्कि किसका है, ये अमाशय का भाग है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा, सही आंसर होगा यहाँ पे कार्डियक। समझ गए ना। चलो अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। देखिए अगला प्रश्न सब लोग देखिए, अगला प्रश्न आपसे कह रहा है कि छोटी आंत में निम्न में से किस ग्रंथि का स्राव नहीं आता है। देखो छोटी आंत में पूछ रहा है कि नहीं आता है, तो ध्यान देना है कि यकृत जो है, तो यकृत का तो स्राव आता है भाई, यकृत का आएगा। अग्नाशय का भी जो है मेन यहाँ पे आता है, अग्नाशयी रस। ब्रूनर्स ग्रंथि जो छोटी आंत में है, तो छोटी आंत में ही ब्रूनर्स ग्रंथि पाया जाता है, तो ब्रूनर्स ग्रंथि का तो अइबे करेगा। लेकिन ध्यान दो कि जो यहाँ पर पित्ताशय है, तो पित्ताशय का स्राव नहीं आता है। क्यों? क्योंकि पित्ताशय से कोई पदार्थ स्रावित ही नहीं होता है। पित्ताशय क्या है भाई, तो पित्ताशय से कोई पदार्थ स्रावित नहीं होता है, बल्कि ये क्या करता है, पित्त का सिर्फ संग्रह करता है, स्टोरेज करता है। तो यहाँ पे बिल्कुल सही जो आपका आंसर होगा वो आंसर क्या होगा, पित्ताशय होगा। ऑप्शन सी इसमें सही आंसर होगा, ठीक है ना। चलो आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न सब लोग देखो, कह रहा है, देखिए कह रहा है कि सबसे अधिक विभाजन क्षमता शरीर में किस कोशिका का होता है। तो देखो ध्यान दो, अगर पूछे आपसे कि सबसे अधिक विभाजन क्षमता, तो आपको ध्यान देना है कि सबसे ज्यादा पूछे तो ये हो जाएगा आपका यकृत कोशिका। लेकिन अगर आपसे पूछे कम, तो सबसे कम विभाजन क्षमता किसका होता है, तंत्रिका कोशिका का, ठीक ना। जो ब्रेन की कोशिका होती है, तो ब्रेन की कोशिका का जो विभाजन क्षमता है वो सबसे कम होता है, और जो यकृत कोशिका है उसका विभाजन क्षमता क्या होता है, वो सबसे ज्यादा होता है, ठीक ना। तो अगर ज्यादा पूछे तो क्या कहिएगा, यकृत कोशिका। और अगर सबसे कम अगर विभाजन क्षमता पूछे तब क्या कहिएगा, वो हो जाएगा आपका यहाँ पे मेन तंत्रिका कोशिका, ठीक है। हम उम्मीद करते हैं कि ये भी आपको समझ में आ गया होगा। देखो बाबू, अब क्या है कि आप थोड़ा सा वीडियो को मतलब जो है अगर आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ में अधिक से अधिक शेयर भी करिए, ठीक ना, जिससे कि और अधिक लोग जो है वो हम लोग के साथ में यहाँ पर इस वीडियो में जुड़ सके, ठीक है। चलिए अब जो है हम लोग अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए सब लोग, अगला प्रश्न कह रहा है कि यकृत का अध्ययन कहलाता है। तो देखो ध्यान दो, यकृत का अगर पूछे कि यकृत का अध्ययन क्या कहलाता है तो आपको ध्यान देना है कि यकृत का अध्ययन जो है वो यहाँ पर ध्यान दीजिए, वो हिपेटोलॉजी कहलाता है। यकृत का अध्ययन क्या कहलाता है बाबू? तो यकृत का अध्ययन जो है वो हिपेटोलॉजी कहलाता है, ठीक है। आगे देखो, आगे देखते हैं। देखो कह रहा है कि पित्त रस का पीएच मान होता है। तो ध्यान दीजिए, अगर आपसे पूछे कि पित्त रस का पीएच मान, तो आपको पता होना चाहिए कि पित्त रस जो है वो क्षारीय होता है और उसका पीएच मान कितना होता है, 7.7। तो पित्त रस का पीएच मान क्या होगा बाबू? तो पित्त रस का पीएच मान होता है 7.7, समझ गए ना। अब देखो आगे देखते हैं, अगला प्रश्न पूछ रहा है कि काइम का निर्माण कहाँ होता है? काइम, तो देखो हम आपको बताए थे, वीडियो आप जो है अगर नहीं देखे होंगे तो देख लीजिएगा जा करके, कि जो अमाशय है तो अमाशय में भोजन जो है पचने के बाद में एक गाढ़े लेनुमा संरचना की तरफ बदल जाता है, ठीक ना। तो वो जो गाढ़े लेनुमा जो संरचना होती है उस संरचना को हम लोग क्या कहते हैं, उसी को हम लोग कहते हैं काइम। यानी कि अगर पूछे कि काइम का निर्माण कहाँ होता है तो क्या हो जाएगा आपका आंसर? तो काइम का निर्माण अगर पूछे तो ये मेन आपका हो जाएगा अमाशय, यानी कि अमाशय में काइम का निर्माण होता है, समझ गए ना। तो इसमें आपका ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। चलो अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न आपसे कह रहा है कि पित्ताशय में पथरी किससे बना होता है। तो देखो पित्ताशय में अगर पूछे कि पथरी किससे बना होता है तो आपको ध्यान देना है कि पित्ताशय की जो पथरी है वो कैल्शियम ऑक्सलेट नामक जो पदार्थ है इससे बनी होती है, ठीक ना। पित्ताशय में पथरी किससे बना होता है? तो कैल्शियम ऑक्सलेट से बना होता है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न देखिए बाबू, कह रहा है कि पित्ताशय की पथरी को समाप्त करने में कौन सा धातु सहायक होता है? ऑप्शन ए दिया है कैल्शियम, बी दिया है मैग्नीशियम, सी दिया है फेरस और डी दिया है यहाँ पर मेन आपका सोडियम। तो देखो ध्यान देना है कि जो पित्ताशय की पथरी है तो पित्ताशय की पथरी को समाप्त करने में मेन जो हेल्पफुल होता है उसका नाम होता है यहाँ पे मैग्नीशियम। तो आपका इसमें बिल्कुल सही आंसर क्या होगा बाबू? तो इसमें बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका मैग्नीशियम, यानी कि ऑप्शन बी, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न है वो कह रहा है कि पित्ताशय की पथरी को समाप्त करने में, ये तो खैर अभी तो बताइए किए हैं, चलो अगला देखते हैं, मिस्टेक हो गया। अगला देखो बाबू, अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्न में से किस पाचक रस में कोई एंजाइम नहीं पाया जाता है। तो देखो जठर रस जो ये कहां से निकलता है? अमाशय से। अग्नाशयी रस अग्नाशय से, पीत रस जो ये मेन यकृत से निकलता है, सकस एंटेरिकस जो ये निकलता है मेन आपका छोटी आंत से, ठीक ना, आंत्र ग्रंथि से। अब देखो तो इसमें जो जठर रस है इसमें जो है एंजाइम पाए जाते हैं, हम आपको बताए हैं कि जठर इसमें, जठर रस में आपका जो है पेप्सिन, इसके बाद में हो जाएगा आपका रेनिन, उसके बाद में हो जाएगा यहाँ पे एचसीएल और श्लेष्मा, ये सभी एंजाइम किसमें पाए जाते हैं? जठर रस में। तो जठर रस में तो एंजाइम है।
अग्नाशयी रस जो है इसमें भी आपका एंजाइम पाया जाता है, ठीक ना। काइमोट्रिप्सिन, ट्रिप्सिन, न्यूक्लिएज, इसके बाद में लाइपेज, ये सारे के सारे एंजाइम कहाँ पाए जाते हैं? अग्नाशयी रस में। जो सकस एंटेरिकस है इसमें भी एंजाइम पाया जाता है, लेकिन जो पीत रस है, पीत रस में एंजाइम एक को नहीं पाया जाता है, ठीक ना। तो यहाँ पे आपका सही आंसर क्या होगा? पीत रस। क्या कर रहा है कि किसमें एंजाइम नहीं पाया जाता है, तो नहीं पाया जाने वाला कौन है? पीत रस। पीत रस में कोई भी आपका एंजाइम नहीं मिलता है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। अगला प्रश्न देखो, कह रहा है कि पित्त में निम्न में से कौन सा वर्णक पाया जाता है। देखिए कह रहा है कि पित्त में कौन सा वर्णक पाया जाता है, तो अगर आपसे पूछे कि पित्त में कौन सा वर्णक पाया जाता है तो आपको ध्यान देना है कि पित्त में दो प्रकार के पिगमेंट पाए जाते हैं। देखो पित्त जो है, पित्त का मेन अगर कलर पूछे तो आपको ध्यान देना है कि वो हल्का हरा पीला होता है, ठीक ना, यानी कि उसमें हरापन भी पाया जाता है और पीलापन भी पाया जाता है, ठीक ना। तो ध्यान दीजिए कि हरापन के लिए भी मेन पिगमेंट पाए जाते हैं और पीलापन के लिए भी। तो देखो हरापन के लिए इसमें बिलीवर्डिन पाया जाता है और पीलापन के लिए क्या पाया जाता है यहाँ पे? बिलीरुबिन। तो इस तरह से आपको ध्यान देना है कि अगर पूछे कि पीत रस में कौन सा वर्णक पाया जाता है तो आपको ध्यान देना है कि पीत रस में दोनों पाया जाता है, बिलीरुबिन भी पाया जाता है और बिलीवर्डिन भी पाया जाता है। तो मेन इसमें आंसर क्या होगा आपका? ए तथा बी दोनों, यानी कि ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा, ठीक है ना। चलो अगला देखते हैं। आगे देखो कह रहा है कि पीत में हरापन किस वर्णक के कारण होता है। तो देखो बाबू, पीत में अगर पूछे आपसे कि पीत में हरापन किसके कारण होता है तो आपको ध्यान देना है कि पीत में हरापन जो है ये मेन आपका बिलीवर्डिन के कारण होता है। भाई अभी तुरंत बताया ना कि पीत में हरापन किसके कारण होता है, तो पीत में हरापन होता है बिलीवर्डिन के कारण, जबकि पीलापन किसके कारण होता है तो वो होता है बिलीरुबिन के कारण, समझ गए ना। बिलीरुबिन जो है वो मेन आपका पीले रंग का वर्णक होता है। चलो अगला प्रश्न देखते हैं। अगले प्रश्न को देखिए, कह रहा है आपका कि किसकी अधिकता होने पर पीलिया नामक रोग होता है। तो देखो बाबू, इसमें ऑप्शन ए दिया है बिलीरुबिन, ऑप्शन बी दिया है बिलीवर्डिन, ऑप्शन सी दिया है ए तथा बी दोनों, ऑप्शन डी दिया इनमें से कोई नहीं। तो देखो हम आपको अभी क्या बताया है कि बिलीरुबिन जो है वो क्या होता है, पीले रंग का होता है, और बिलीवर्डिन कैसा होता है, वो होता है हरे रंग का। तो हरियर रंग से तो कोई मतलब ही नहीं है, तो जब हरियर रंग से मतलब नहीं है तो, तो ए तथा बी तो दोनों तो होबे ना करेगा, इनमें से कोई नहीं जो ये भी नहीं होगा, क्योंकि देखिए ध्यान दीजिए हमको क्या बताया कि पीले रंग का वर्णक कौन है, बिलीरुबिन। तो बिलीरुबिन की अधिकता जब हमारे शरीर में हो जाती है तो शरीर कैसा दिखने लगता है, पीला दिखने लगता है। और इसी मेन जो स्थिति है तो इस स्थिति को हम लोग क्या कहते हैं, पीलिया कहते हैं, ठीक ना। तो यहाँ पे आपका सही आंसर क्या होगा बाबू, तो सही आंसर हो जाएगा बिलीरुबिन, यानी कि बिलीरुबिन की अधिकता के कारण जो है यहाँ पे शरीर में पीलिया नामक रोग होता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
अगला प्रश्न देखो, कह रहा है कि विश्व हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया जाता है? तो अगर आपसे पूछे कि विश्व हेपेटाइटिस दिवस, तो आपको ध्यान देना है कि जो 28 जुलाई है, तो 28 जुलाई को मेन हम लोग यहाँ पे विश्व हेपेटाइटिस दिवस मनाते हैं, ठीक है। विश्व हेपेटाइटिस दिवस का ये मनाते हैं 28 जुलाई को। चलो आगे देखते हैं, अगला प्रश्न देखिए, कह रहा है कि पीलिया रोग में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो देखो बाबू, ध्यान देना है कि पीत कहां से निकलता है, तो पीत निकलता है मेन आपका यकृत से, और यकृत में जो पीत पाया जाता है उस पीत में ही क्या पाया जाता है, बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन, यानी कि बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन का स्राव कहां से होता है, ये होता है मेन यकृत से। तो देखो यकृत में ही बिलीरुबिन बनता है, इसीलिए मेन ध्यान देना है कि यकृत जो है, इस यकृत में ही क्या होगा, यकृत जो है यही प्रभावित होता है पीलिया रोग में। तो अगर आपसे पूछे कि पीलिया रोग में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है, तो कौन होता है, यकृत, क्योंकि यकृत से ही बिलीरुबिन नाम का पिगमेंट मेन बनता है, ठीक ना। और बिलीरुबिन के कारण ही क्या होता है, पीलिया रोग उत्पन्न होता है। तो प्रभावित होने वाला अंग कौन हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका यकृत, इसी को लीवर कहते हैं, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ पढ़ते हैं बाबू, आगे देखो। अगला जो आपका प्रश्न है वो कह रहा है कि कौन सा हार्मोन अग्नाशयी रस के स्राव को प्रेरित करता है। तो देखिए ध्यान दीजिए, ऑप्शन ए दिया है सिक्रेटिन, बी दिया है यहाँ पे इंसुलिन, सी दिया है गैस्ट्रिन और डी दिया है इनमें से कोई नहीं। तो देखो बाबू, जो मेन यहाँ पे आप देख रहे हैं सिक्रेटिन हार्मोन, तो सिक्रेटिन हार्मोन के द्वारा ही क्या होता है, अग्नाशयी रस का स्राव जो है वो प्रेरित होता है। तो अग्नाशयी रस के स्राव को प्रेरित करने वाला हार्मोन पूछे तो क्या हो जाएगा, सिक्रेटिन हो जाएगा। इंसुलिन की बात करें तो इंसुलिन जो है ये ग्लूकोज की मात्रा को शरीर में, रक्त में नियंत्रित करता है। और गैस्ट्रिन जो है ये क्या करता है, तो गैस्ट्रिन क्या करता है कि ये जो मेन आपका जो जठर रस है, तो जठर रस के स्राव को प्रेरित कौन करता है, ये करता है गैस्ट्रिन, ठीक ना। तो गैस्ट्रिन जो है जठर रस के स्राव को प्रेरित करेगा। इंसुलिन जो है क्या करेगा, तो वो रक्त में ग्लूकोज की मात्रा का नियंत्रण करेगा। और जो सिक्रेटिन है, तो सिक्रेटिन क्या करता है, ये मेन यहाँ पर जो अग्नाशयी रस है उसके स्राव को प्रेरित करता है, ठीक है। तो हम उम्मीद करते हैं कि इतना चीज सबको समझ में आ गया होगा, ठीक है ना। चलो अगला देखते हैं बाबू, आगे देखो अगला प्रश्न सब लोग देखिए। अगला प्रश्न कह रहा है कि पाचन की क्रिया में होता है, यानी कि पाचन की क्रिया जब होती है तो पाचन में होता क्या है, ये मेन आपसे पूछ रहा है। ऑप्शन ए में दे रहा है कि जटिल अणुओं का संयोजन सरल अणु के रूप में, तो बिल्कुल नहीं, जटिल अणु जब संयोजित होगा तो सरल अणु तो बनबे नहीं करेगा, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा। अगला ऑप्शन, ऑप्शन बी कह रहा है कि सरल अणु का संयोजन जटिल अणु के रूप में, ये भी नहीं होगा बाबू। देखो पाचन की क्रिया में संयोजन होता ही नहीं है, तो दोनों में से कोई नहीं होगा। ऑप्शन सी कह रहा है कि जटिल अणु का विखंडन सरल अणु के रूप में, ये बिल्कुल सही है, क्योंकि पाचन की क्रिया में क्या होता है कि जो बड़े आकार के जो अणु होते हैं तो उन बड़े अणुओं का मेन जो है छोटे अणु के रूप में तोड़ा जाता है, ठीक ना। तो जो वृहद अणु है तो वृहद अणुओं को छोटे अणुओं में तोड़ना ही क्या कहलाता है, पाचन कहलाता है। तो मेन यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो क्या होगा, ये बिल्कुल सही होगा कि जटिल अणु का विखंडन सरल अणु के रूप में किया जाता है। कौन क्रिया में, पाचन की क्रिया में, ठीक ना। चलिए अगला देखते हैं। अगला प्रश्न देखो, कह रहा है कि पाचन आ, कैसी अभिक्रिया है, यानी कि पाचन के बारे में पूछ रहा है कि अभिक्रिया कैसी है, किस प्रकार की है। तो देखो इसमें ऑप्शन ए कह रहा है अपचयन, ऑप्शन बी कह रहा है उपचयन, ऑप्शन सी कह रहा है ऑक्सीकरण और ऑप्शन डी क्या कर रहा है, प्रतिस्थापन। तो आपको ध्यान देना है कि पाचन के बारे में अगर पूछे तो पाचन कैसन अभिक्रिया है, ये अपचयन अभिक्रिया है। पाचन कैसा अभिक्रिया है, अपचयन है, ठीक ना, क्योंकि इसमें क्या होता है, बड़े अणु टूट करके और छोटे अणु का निर्माण करते हैं, तो मैंने यहाँ पर अपचयन हो जाएगा। चलो अगला देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि प्रोटीन के विखंडन से प्राप्त होता है। तो ये हम आपको पहले भी बताया है, इसको थोड़ा सा घुमा के यहाँ पर दे दिया, थोड़ा सा बदल के चेंज करके। तो प्रोटीन का जब विखंडन होगा, प्रोटीन जब पचेगा तो उसके पचने के बाद में क्या बनता है, एमिनो अम्ल। तो इसका आंसर क्या होगा, आंसर बी जो है इसका सही आंसर होगा एमिनो अम्ल, ठीक है। चलो अगला देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि पाचक ग्रंथियों से स्रावित होता है। तो पाचक ग्रंथि से हम आपको बताया ना कि पाचक ग्रंथि जो है उन पाचक ग्रंथियों से क्या स्रावित होता है, हार्मोन स्रावित होता है, समझ गए ना। सॉरी सॉरी ध्यान देना है कि पाचक ग्रंथि से क्या निकलता है बाबू, उससे एंजाइम निकलता है। तो इसमें आपका ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही होगा। पाचक ग्रंथि से क्या निकलता है, तो पाचक ग्रंथि से मेन आपका एंजाइम निकलता है, यानी कि ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल आपका सही आंसर होगा, ठीक है ना। चलो अगला देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि वसा के पाचन के फलस्वरूप निर्मित होते हैं। तो ये तो हम पहले ही बताएं कि वसा का जब पाचन होगा ना तो इसमें दो गो बनेगा, कौन कौन, वसा अम्ल और ग्लिसरॉल, ये दो गो बनता है। तो इन दोनों के बनने के कारण देखो एगो तो बन नहीं रहा है, दो गो ऑप्शन इसमें सही है। तो जब भी दो गो ऑप्शन सही होगा तो हम लोग किसको टिक करेंगे, ऑप्शन ई, यानी कि एक से अधिक सही। तो इसमें आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन ई बिल्कुल सही होगा, ठीक ना। चलो अगला देखते हैं। अगला प्रश्न क्या करे बाबू, कह रहा है कि पाचन तंत्र के घटक नहीं है। तो देखो ध्यान दो, अगर पूछे कि पाचन तंत्र का घटक नहीं है तो इसमें ध्यान देना है, बात को समझिए। ऑप्शन ए इसमें कह रहा है कि आहार नाल, तो ये तो घटक है भैया, ये पाचन तंत्र का घटक है। अगला कह रहा है इसमें पाचक ग्रंथि, ये भी है, पाचन क्रिया ये भी है, लेकिन श्वसन नाल की अगर बात करी जाएगी तो ये नहीं है, ठीक ना। श्वसन नाल जो है ये पाचन तंत्र का घटक नहीं है, बल्कि किसका है, ये श्वसन तंत्र का घटक है। तो इसमें सही आंसर क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा श्वसन तंत्र, सॉरी श्वसन नाल, क्योंकि इसमें क्या पूछ रहा है कि पाचन तंत्र का घटक नहीं है, तो ऊपर वाला तीनों तो है, तो इसमें कौन नहीं है, ये श्वसन नाल जो है ये मेन आपका पाचन तंत्र का घटक नहीं है, तो ये आपका सही आंसर होगा, ठीक ना। चलो अगला देखते हैं बाबू। अगला देखिए, अगला प्रश्न जो वो कह रहा है कि मनुष्य के आहार नाल की लंबाई होती है। तो हम आपको पहले ही बताएं कि मनुष्य के आहार नाल जो अगर मीटर में पूछे तो मीटर में इसका लंबाई कितना हो जाएगा, आठ से दस मीटर लगभग इसकी लंबाई होती है। तो ये मेन आपको ध्यान देना है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं बाबू। अगला देखो, अगला कह रहा है कि मनुष्य के आहार नाल का सबसे बड़ा भाग है। तो अगर पूछे कि मनुष्य के आहार नाल का सबसे बड़ा भाग, तो मनुष्य के आहार नाल का सबसे बड़ा भाग कौन होता है बाबू? तो देखो हम आपको बताए हैं कि जो एक छोटी आंत होता है, तो छोटी आंत की लंबाई कितना होता है? छह से आठ मीटर होता है, समझ गए ना। तो छह से आठ मीटर, देखो अब मान के चलो कि आठ से दस मीटर लगभग क्या है, पूरा आहार नाल के लंबाई है, और ओकरा में छह से आठ मीटर अकेले कब्जा कौन कर लिया? छोटी आंत। ओ सॉरी, यहाँ पर ध्यान दो बाबू, थोड़ा सा मिस्टेक है, ध्यान से समझिए। क्या कर रहा है कि सबसे यहाँ पर बड़ा भाग पूछ रहा है। तो देखो अगर आहार नाल का सबसे बड़ा भाग आपसे पूछे तो सबसे बड़ा भाग होता है यकृत, जिसका वजन अगर पूछे तो वजन जो है, वजन यहाँ पर ध्यान देना है, वजन इसका लगभग एक दशमलव पांच केजी होता है, समझ गए ना। तो सबसे बड़ा भाग पूछे तो यकृत हो जाएगा, लेकिन अगर सबसे लंबा भाग पूछे तब क्या होगा? छोटी आंत। चलिए आगे देखते हैं। अगला देखो बाबू, अगला प्रश्न देखो सब लोग, अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें सब लोग समझ गए ना, इसमें यकृत जो है बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि मनुष्य के आहार नाल का सबसे लंबा भाग कौन सा है? तो लंबा में पूछे तो क्या हो जाएगा, यही जो छह से आठ मीटर था, कौन? छोटी आंत। तो छोटी आंत इसमें सही आंसर होगा, ठीक है। अगर सबसे लंबा भाग पूछे तो छोटी आंत होगा, और सबसे जो है सबसे अगर बड़ा भाग पूछे तो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका यकृत, क्योंकि मेन उसका शेप जो है वो बड़ा होता है और इसका जो है मेन लंबाई बड़ी होती है, ठीक है ना। ये पतली नली होती है छोटी आंत, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। अगला जो है वो कह रहा है कि यहां पर ध्यान दीजिए, कह रहा है कि पाचन की क्रिया का प्रारंभ कहाँ होता है। तो देखो जैसे ही भोजन को मुंह में घोटे ना, मतलब मुंह में घोटे नहीं, मुंह में लिए, तो मुंह में जैसे ही हम लोग भोजन को ग्रहण करते हैं तो मुख गुहा में ही मेन आपका पाचन का क्रिया जो वो स्टार्ट हो जाता है। तो यहाँ पे जो आपका सही आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, मुख गुहा। कि पाचन की क्रिया कहाँ प्रारंभ होती है भाई, तो पाचन की क्रिया जो है वो मुख गुहा में प्रारंभ होती है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। अगला अगला प्रश्न कह रहा है कि पाचन की क्रिया कहाँ नहीं होती है। तो देखो बाबू, सबसे पहले पाचन की क्रिया मुख गुहा में होती है, इसके बाद में आपके अमाशय में होती है, और उसके बाद में क्या होता है, छोटी आंत में। इन तीनों अंगों को छोड़ के बाकी कहीं पे पाचन की क्रिया नहीं होती है, ठीक ना। तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो कौन सा होगा, तो देखो मुख गुहा में तो होता है, छोटी आंत में भी होता है, इन दोनों में होता है, लेकिन ग्रास नली में नहीं होता है और बड़ी आंत में नहीं होता है, यानी कि दो गो अंग में नहीं होता है। तो जब भी दो ऑप्शन सही रहे तो आपका सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन ई, यानी कि एक से अधिक सही। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, ऑप्शन ई होगा, एक से अधिक सही, क्योंकि ग्रास नली में भी भोजन का पाचन नहीं होता है और जो जो बड़ी आंत है तो बड़ी आंत में भी भोजन का पाचन नहीं होता है, ठीक है ना। तो इस तरह से यहाँ पे ऑप्शन ई जो है वो बिल्कुल सही होगा, ठीक है। चलिए आगे देख, अगला देखते हैं। अगला देखो सब लोग, अगला प्रश्न।
कह रहा है कि निम्न में से कौन पाचक ग्रंथि नहीं है। तो देखो बाबू ध्यान दो, कह रहा है कि कौन पाचक ग्रंथि नहीं है। तो अगर नहीं पूछे तो ध्यान देना है कि अगर हम लोग बात करें कि जठर ग्रंथि, तो जठर ग्रंथि तो भैया है, आंत्र ग्रंथि भी है और लार ग्रंथि भी है। लेकिन जो अग्नाशय की द्वीपिका देख रहे हैं तो अग्नाशय की द्वीपिका जो है ये पाचक ग्रंथि नहीं है, ये क्या है, तो ये एक अंतःस्रावी ग्रंथि है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन बी जो है ये बिल्कुल सही होगा। जो आपका अग्नाशय की द्वीपिका जो है ये मेन आपका पाचक ग्रंथि नहीं है और इसीलिए ऑप्शन बी जो है ये क्या होगा, ये सही आंसर होगा, ठीक ना। चलो हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी पूरे वीडियो को एंजॉय कर रहे होंगे, आप सभी को पूरा का पूरा वीडियो जो है वो समझ में आ रहा होगा। समझ में सबको आ रहा है ना। चलो अगला देखते हैं। अगला देखिए, अगला कह रहा है कि मनुष्य में दांतों की द्विबार दंती व्यवस्था पाई जाती है। यहां पर ध्यान दो, यहां पर दांतों की होगा, दांतों की द्विबार दंती व्यवस्था पाई जाती है, ठीक है ना। इसका तात्पर्य है यानी कि जो द्विबार दंती व्यवस्था पाई जाती है उसका मतलब क्या होता है ये पूछ रहा है। तो देखो इसमें कह रहा है कि दो बार दांतों का निकलना, तो यही आपका आंसर होगा कि जो मनुष्य है तो मनुष्य में क्या होता है कि दो बार दांत निकलते हैं, और जब दो बार दांत निकलते हैं तो दो बार दांतों के निकलने की प्रक्रिया को ही क्या कहते हैं, दांतों की द्विबार दंती व्यवस्था कहते हैं। समझ गए ना। चलो बाबू अगला देखते हैं, अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपका कह रहा है कि दूध के दांतों की संख्या होती है। तो ध्यान देना है कि दूध के दांत अगर पूछे तो दूध के दांतों की संख्या मेन आपको ध्यान देना है कि ये होता है टोटल बीस गो। दूध के सॉरी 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 ध्यान दो, दूध के दांतों की संख्या होती है तो दूध के दांत टोटल कितना होता है बाबू, ये होता है आपका अट्ठाईस। दूध के दांत कितने होते हैं, अट्ठाईस को होता है, टोटल अट्ठाईस होता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद देखो अगला प्रश्न आपका कह रहा है कि अस्थायी दांतों की संख्या होती है। तो अगर अस्थायी दांत पूछे तो अस्थायी दांत में ध्यान देना है कि ये आपका क्या हो जाएगा, अस्थायी दांत जो ये होता है थर्टी टू, यानी कि ऑप्शन डी जो है इसमें बिल्कुल सही होगा, ठीक है ना। अगर आपसे पूछे दूध के दांत तो ये हो जाएगा ट्वेंटी एट, और अगर अस्थायी दांत पूछे तब क्या हो जाएगा थर्टी टू, यानी कि बत्तीस को, ठीक है ना। अरे कहे जाला ना बत्तीसी, तो बत्तीसी क्या वही है, वो अस्थायी दांत है, ठीक है ना। अब देखो आगे अगला प्रश्न कह रहा है कि दांतों का अध्ययन कहलाता है। तो देखो अगर पूछे कि दांतों का अध्ययन, तो दांतों का अध्ययन जो है इसमें ऑप्शन दिया है डेंटल साइंस, ऑप्शन बी दिया है इसमें ओडोंटोलॉजी, सी दिया है दंत चिकित्सा और डी दिया है यहाँ पर मेन साइटोलॉजी। तो देखो यहाँ पे अगर दांतों का अध्ययन का है तो आपको ध्यान देना है कि इसमें ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही होगा, ओडोंटोलॉजी, ठीक है ना। दांतों के अध्ययन को क्या कहते हैं बाबू, इसको हम लोग ओडोंटोलॉजी कहते हैं। कितना लोग जो सोचेगा कि डेंटल साइंस, तो बाबू डेंटल साइंस नहीं होगा, यहाँ पे क्या होगा, ओडोंटोलॉजी होगा, ठीक ना। चलो अगला देखते हैं।
अगला प्रश्न आपका कह रहा है कि दांतों का सबसे कठोरतम भाग क्या होता है? ये सबको पता होता है कि दांत के सबसे जो कठोरतम भाग जो है वो बाहरी वाला कौन सा होता है, वो होता है आपका यहाँ पे इनामेल। तो सबसे कठोर पूछे तो क्या हो जाएगा बाबू, ये हो जाएगा आपका इनामेल, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न जो है वो ध्यान दीजिए, कह रहा है कि हाथी में दिखाने वाला दांत होता है। तो हाथी में जो दांत दिखता है ना उसका, तो दिखाने वाला दांत कौन सा होता है, वो होता है आपका यहाँ पे कर्तनक, ठीक है ना। हाथी में जो दिखाने वाला दांत है वो कौन सा होता है, वो होता है कर्तनक, ठीक है ना। तो चलिए आगे देखते हैं बाबू अगला प्रश्न। अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्न में से कौन मुख गुहा से संबंधित नहीं है? तो मुख गुहा से यानी कि मुख गुहा में कौन सी संरचना नहीं पाई जाती है, मेन यहाँ पे यही पूछ रहा है। ऑप्शन ए कह रहा है कि पैरोटिड ग्रंथि, ऑप्शन बी कह रहा है कि सब मैंडिबुलर ग्रंथि, ऑप्शन सी कह रहा है पाइलोरिक भाग, और ऑप्शन डी कह रहा है कि एक से अधिक सही या फिर कोई सही नहीं है। तो देखो यहां पर ध्यान देना है कि पैरोटिड ग्रंथि जो है ये मुख गुहा में पाया जाता है, लार ग्रंथि एक प्रकार के, सब मैंडिबुलर भी पाया जाता है, लेकिन पाइलोरिक भाग जो है ये मुख गुहा में नहीं होता। ये किसका पार्ट है? ये जो है ये अमाशय का पार्ट है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे सही आंसर होगा पाइलोरिक भाग। कि यहाँ पर क्या कर रहा है कि मुख गुहा से संबंधित नहीं है, तो मुख गुहा से जो है पाइलोरिक भाग जो है वो मुख गुहा से संबंधित नहीं है, समझ गए ना। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए। अगला प्रश्न कह रहा है कि जीन का नामकरण किसने किया था? ऑप्शन ए दिया है मेंडल, बी दिया है जोहानसन, सी दिया है डार्विन और डी दिया है लुई पास्चर। तो देखो यहां पर जो आपका आप देख रहे हैं मेंडल, तो मेंडल ने यहां पर आप जानते हैं कि ये जो है अनुवांशिकी के नियम दिए थे। जो जोहानसन है तो जोहानसन ने ही सबसे पहले पहले जीन का नामकरण किया था, ठीक है। तो यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर क्या होगा बाबू, ये इसमें सही आंसर होगा ऑप्शन बी यानी कि जोहानसन, ठीक ना। जोहानसन ने जीन का नामकरण किया था, ठीक है। चलो अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है कि शरीर में जिंक की कमी से कौन सा रोग होता है? तो देखो अगर पूछे कि जिंक की कमी से होने वाला रोग, तो आपको ध्यान देना है कि जिंक की कमी से जो रोग होता है उसको कहते हैं हम लोग डाइजेसिया। और डाइजेसिया जो रोग है इसमें आपको ध्यान देना है कि इसमें मेन आपको जो है ये जीभ से रिलेटेड है, जिसमें कि जब डाइजेसिया रोग हो जाएगा तो आपको किसी भी प्रकार का स्वाद महसूस नहीं होता है, ठीक ना। यानी कि स्वाद कलिकाएं इस रोग में अच्छे तरीके से काम नहीं करती हैं, ठीक है। तो यहां पर ध्यान देना है कि इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पे आपका डाइजेसिया, ठीक है। चलो बाबू आगे देखते हैं अगला, अगला देखिए सब लोग।
अगला जो मेन आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे टिक कर दे रहे हैं, यहाँ पे जो आपका डाइजेसी यानी कि ऑप्शन डी इसमें सही होगा, ठीक ना। अब देखो अगला प्रश्न, अगला प्रश्न कह रहा है कि सबसे बड़ी लार ग्रंथि कौन सी है। तो अगर पूछे कि सबसे बड़ी लार ग्रंथि कौन सी है तो इसमें आपको ध्यान देना है कि पैरोटिड ग्रंथि जो है यही क्या है, सबसे बड़ी लार ग्रंथि है। और इसी ग्रंथि को हम लोग यहाँ पे ध्यान दीजिए कि कर्ण पूर्व भी कहते हैं। क्या कहते हैं बाबू, इसी को हम लोग कर्ण पूर्व ग्रंथि भी कहते हैं, ठीक ना। तो कर्ण पूर्व ग्रंथि कहे तो भी क्या हो जाएगा आपका, पैरोटिड ग्रंथि, ठीक ना। तो ये चीज आपको ध्यान देना है। चलिए अगला देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि किस ग्रंथि में सूजन के कारण गलसुआ नामक रोग होता है। तो इसमें जो ध्यान देना है, इसमें क्या कर रहा है, इसमें दे रहा है अग्नाशय ग्रंथि, पैरोटिड ग्रंथि, सबमैंडिबुलर ग्रंथि और ब्रूनर्स ग्रंथि। तो ध्यान देना है कि इसमें भी आपका ऑप्शन बी जो बिल्कुल सही होगा, पैरोटिड ग्रंथि। पैरोटिड ग्रंथि जो है इसमें मेन सूजन आ जाने के कारण ही जो आ, हमारे शरीर में क्या होता है, तो हमारे शरीर में गलसुआ या फिर मम्प्स नामक रोग होता है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि लार को सॉरी लार की प्रकृति भोजन को चबाते समय कैसी होती है। तो देखो, जब हम लोग भोजन को चबाते हैं तो भोजन को चबाते समय जो लार है, लार में लार का पीएच मान हो जाता है, ध्यान से समझिए, लार का पीएच मान जब हम लोग भोजन को चबाते हैं तो भोजन को चबाते समय इसका पीएच मान होता है 6.8, यानी कि ये कैसा होगा, ये हो जाएगा अम्लीय। किस कैसा होगा बाबू, ये हो जाएगा आपका अम्लीय, ठीक ना। तो चबाते समय अगर पूछे तो चबाते समय इसका प्रकृति कैसा होगा, अम्लीय होगा। लेकिन अगर पूछे कि चबाने के बाद यानी कि भोजन करने के बाद में इसका प्रकृति कैसा होगा, तब क्या हो जाएगा, क्षारीय हो जाएगा, ठीक ना। तो चबाते समय पूछे तो क्या कहिएगा, चबाते समय लार की प्रकृति अम्लीय होती है। इसका पीएच कितना होता है उस समय, तो 6.8 होता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न बाबू आपका कह रहा है कि भोजन करने के पश्चात निकलने वाले लार की प्रकृति कैसी होती है। तो अभी जस्ट बताए हैं कि जब भोजन कर लीजिएगा तो भोजन करने के बाद में जो निकलेगा ओकरा क्या कहेंगे, वो कैसा होता है, वो क्षारीय होता है। और उसका अगर पीएच पूछे पूछे तो पीएच कितना होता है, 7.2, ठीक है। तो पीएच इसका हो जाता है 7.2 और ये कैसा होता है, क्षारीय। समझ में आ गया ना। जब भी भोजन करते रहिएगा तो भोजन को करते समय जो लार निकलेगा वो होता है अम्लीय, लेकिन भोजन करने के बाद में जो निकलेगा वो कैसा होता है, क्षारीय। भोजन करते समय जो निकलेगा उसका पीएच कितना होता है, 6.8, लेकिन भोजन करने के बाद में जो लार निकलेगा उसका पीएच कितना होता है, 7.2, ठीक है। सबको इतना समझ में आ गया ना। चलो आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपका कह रहा है कि लार में निम्न में से कौन सा एंजाइम पाया जाता है। तो ध्यान दो, अगर पूछे कि लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है तो देखिए ऑप्शन ए दिया है टाइलिन, यह भी पाया जाता है, और ऑप्शन बी दिया है लाइसोजाइम, दोनों पाया जाता है, ठीक ना।
दोनों पाया जाता है, यानी कि ऑप्शन सी जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। जिसमें से टाइलिन जो है, तो टाइलिन क्या करेगा, टाइलिन जो है ये मेन आपका स्टार्च का पाचन करता है, और लाइसोजाइम जो है ये जो भी भोजन में जो छोटे छोटे जो जीवाणु वगैरह आते हैं जो हानिकारक होते हैं, तो उन हानिकारक जीवाणुओं को नष्ट करने का काम कौन करता है, ये करता है यहाँ पे लाइसोजाइम, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं भाई, अगला देखिए सब लोग, अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न आपका कह रहा है कि यकृत एवं मांसपेशियों में ऊर्जा जमा रहता है। तो यकृत एवं मांसपेशियों में जो ऊर्जा जो है वो किसके रूप में जमा रहता है, ग्लाइकोजन के रूप में जमा रहता है, ठीक है। यकृत एवं मांसपेशियों में जो ऊर्जा है वो किस रूप में जमा रहता है भाई, तो ये ग्लाइकोजन के रूप में जमा रहता है, ठीक है। आगे देखिए अगला प्रश्न कह रहा है कि मानव शरीर में विटामिन ए भंडारित रहता है। तो देखो जब भी आपसे पूछे कि विटामिन ए मानव शरीर में कहाँ पे स्टोर रहता है, तो आपको ध्यान देना है कि वो कौन सा अंग है, वो होता है यकृत। क्योंकि हम बताए ना कि यकृत क्या है, यकृत को मानव शरीर का मेन जो है हम लोग इसको रसायन घर कहते हैं, और इसी के कारण जितना केमिकल वगैरह वाला जो काम होगा वो सब कहाँ होगा, यकृत में होगा। तो यहाँ पर ध्यान देना है कि जो आपका विटामिन ए है तो विटामिन ए का भंडारण भी कहाँ होता है, ये होता है यकृत में, समझ गए ना। चलो अगला देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि सौर ऊर्जा एटीपी में बदलता है। तो अगर पूछे कि सौर ऊर्जा एटीपी में कब कब बदलता है, कहाँ बदलता है, तो आपको ध्यान देना है कि सौर ऊर्जा जो है वो एटीपी में कहाँ बदलेगा, ये बदलेगा क्लोरोप्लास्ट में। क्लोरोप्लास्ट में ही मेन ये प्रोसेस हो जाता है, ठीक ना। तो सौर ऊर्जा एटीपी में कहाँ बदलेगा, क्लोरोप्लास्ट में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं अगला। अगला प्रश्न कह रहा है कि मानव के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं। तो देखो मानव शरीर में अगर पूछे कि कितना दांत दो बार विकसित होता है, तो इसमें ध्यान देना है कि जो लगभग 20 जो दांत होते हैं ये दो बार उगते हैं, और बाकी जो दांत है वो मतलब कि कंटिन्यू रहते हैं, ठीक है ना। 20 गो दांत क्या होगा, दो बार उगेगा, बाकी सब जो है दो बार नहीं उगता, वो पहले ही से जो है लास्ट तक रह जाता है, ठीक है ना। चलो आगे देखते हैं, अगला देखिए। अगला कह रहा है कि मुख्य गुहा में कौन सा एंजाइम स्टार्च का पाचन करता है। तो ये हम आपको बताए भी हैं कि मुख्य गुहा में जब स्टार्च के पाचन की बात करी जाएगी तो स्टार्च का पाचन करने वाला एंजाइम कौन है, टाइलिन है, ठीक है ना। अब देखो ये पेप्सिन कहाँ से निकलता है, तो पेप्सिन निकलता है अमाशय से, और किसका पाचन करता है, तो ये प्रोटीन का पाचन करता है। लाइसोजाइम जो छोटे छोटे जो जीवाणु वगैरह उनको नष्ट करता है, और रेनिन जो है, रेनिन क्या करता है, रेनिन मेन जो है ये दूध में जो कैसिन नामक एक जो पदार्थ पाया जाता है, तो कैसिन का पाचन करता है रेनिन। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा, टाइलिन होगा, ऑप्शन ए, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं।
अगला देखो बाबू, अगला प्रश्न आपका कह रहा है कि भोजन को चबाते समय लार का पीएच मान कितना होता है। तो भोजन को चबाते समय लार का पीएच मान जो हम आपको बताया भी है कि भोजन को जब भी चबाइएगा तो चबाते समय उसका पीएच कितना होता है, 6.8 होता है। समझ गए ना। लार का पीएच मान भोजन को चबाते समय क्या होता है, 6.8 होता है, ठीक है ना। चलो आगे देखते हैं। अगला प्रश्न आपका कह रहा है कि मुख गुहा में किस एंजाइम के कारण भोजन मीठा हो जाता है। तो देखो इसमें आपको ध्यान देना है कि मुख गुहा में जो टाइलिन जो एंजाइम है, यही जब आप भोजन को चबाते हैं तो भोजन को चबाते समय उसमें लगातार टाइलिन एंजाइम मिलता है, और टाइलिन एंजाइम के मिलने के कारण ही मुख गुहा में भोजन क्या हो जाता है, मीठा लगने लगता है, ठीक ना। जितने चबाइएगा उतना ही मीठा होगा, ठीक। तो इसमें मुख गुहा में जो एंजाइम है जिसके कारण जो मेन आपका भोजन जो है भोजन मीठा लगने लगता है, तो एंजाइम कौन सा है, वो है आपका टाइलिन, ठीक है। चलो अगला देखते हैं। अगला प्रश्न आपका कह रहा है कि निम्न में से कौन सी संरचना आहार नाल तथा श्वसन तंत्र दोनों से संबंधित है। तो देखो बाबू, जब भी आप बात करिएगा आहार नाल और श्वसन तंत्र दोनों से रिलेटेड अंग की, तो उसमें आपको ध्यान देना है कि जो ग्रसनी है, ग्रसनी जो है मेन ये श्वसन तंत्र से भी संबंधित होता है और आहार नाल से भी संबंधित होता है। तो इसमें आपका ऑप्शन ए जो है वो क्या हो जाएगा, वो आपका बिल्कुल सही होगा। ग्रसनी जो है वो ऑप्शन ग्रसनी जो है मेन ये आहार नाल से भी रिलेटेड होता है और श्वसन तंत्र से भी रिलेटेड होता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि भोजन को निगलते समय कौन सी संरचना भोजन को श्वास नली में जाने से रोकती है। तो देखो बाबू, अगर आपसे पूछे कि श्वास नली में जाने से जो रोकने वाली संरचना जो कि भोजन को श्वास नली में जाने से रोकेगी, तो उस संरचना के बारे में पूछे तो देखो उस संरचना को मेन हम लोग या तो एपिग्लॉटिस कहते हैं इंग्लिश में, या फिर उसको हिंदी में कहोगे तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, कंठ ढापन। तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो क्या हो जाएगा, वो बिल्कुल आपका सही आंसर होगा, ऑप्शन सी, ठीक है, कंठ ढापन। अगला देखो, अगला प्रश्न आपका कह रहा है कि उल्टी होते समय ग्रास नली की दीवारों में होने वाले संकुचन तथा शिथिलन को क्या कहते हैं। तो देखो ग्रास नली में जो संकुचन और शिथिलन होता है ये दो प्रकार का होता है। एगो संकुचन शिथिलन कब होगा, जब भोजन को घोटिएगा। तो जब भोजन को आप निगलिएगा तो उस समय जो होता है उसको हम लोग कहते हैं क्रमाकुंचन। क्या कहते हैं बाबू, क्रमाकुंचन कहते हैं। लेकिन जब आपसे पूछे कि मेन जब भोजन जो है भोजन को उल्टी करते समय, तो जब उल्टी करते समय ना पूछे ना, तो उल्टी करते समय मेन आपका हो जाएगा यहाँ पे व्युत्क्रमानुकुंचन, ठीक है। अगर निगलते समय पूछे तो क्रमानुकुंचन, और जब बाहर यानी कि उल्टी करते समय पूछे तो अब क्या हो जाएगा, व्युत्क्रमानुकुंचन हो जाएगा, ठीक है। तो हम उम्मीद करते हैं कि पूरा का पूरा जो आपका इतना जो क्वेश्चन है सबको समझ में आ गया होगा, ठीक है।
चलो अब जो है और मेन छः सात प्रश्न बचे हुए हैं, उनको हम लोग जल्दी से जल्दी कंप्लीट कर लेते हैं। थोड़ा सा और आप लोग दम लगा दीजिए, कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। चलो अगला जो है उसको देखते हैं। अगला प्रश्न आपका कह रहा है कि उल्टी से लगने वाले डर को क्या कहते हैं। तो देखो उल्टी से जो डर लगता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, एमिटोफोबिया कहते हैं। उल्टी से लगने वाले डर को क्या कहते हैं बाबू, उसको कहते हैं एमिटोफोबिया। और जो हाइड्रोफोबिया है, हाइड्रोफोबिया का मतलब होता है मेन जल से डर लगना। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा, एमिटोफोबिया, ठीक है ना। अब देखो अगला देखते हैं। अगला कह रहा है कि अमाशय की आंतरिक भित्ति बनी होती है। तो अमाशय के अंदर वाला जो लेयर होता है ना बाबू, अमाशय के अंदर वाला जो लेयर होता है वो किससे बना होता है, सल्की उपकला, सल्की उप सॉरी स्तंभाकार उपकला से बना होता है, ठीक है। तो अगर आपसे पूछे कि अमाशय की आंतरिक भित्ति किससे बनी होती है, तो अमाशय की आंतरिक भित्ति किससे बना होता है, तो ये बना होता है सल स्तंभाकार उपकला से, या फिर इसी को स्तंभाकार एपिथेलियम भी कहते हैं, ठीक ना। तो स्तंभाकार एपिथेलियम से कौन बनाता है, अमाशय के आंतरिक भित्ति बना होता है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। अगला देखिए, अगला कह रहा है कि अमाशय में कौन सी पाचक ग्रंथि पाई जाती है। अमाशय में कौन सी पाचक ग्रंथि पाई जाती है। तो देखो इसमें ध्यान देना है कि अमाशय जो है, अमाशय में तीन प्रकार की मेन कोशिकाएं होती हैं, जिनमें से एक होता है भित्तीय अम्लजन कोशिका, एक होता है मुख्य जाइमोजिन कोशिका और एक होता है श्लेष्मा कोशिका। ये तीनों मिल करके और एक ग्रंथि का निर्माण करता है, और उस ग्रंथि को हम लोग क्या कहते हैं बाबू, उसको कहते हैं जठर ग्रंथि या फिर गैस्ट्रिक ग्लैंड। और इसी जठर ग्रंथि से क्या निकलता है, जठर रस निकलता है जो भोजन का पाचन करता है, ठीक है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा आपका जठर ग्रंथि, ठीक है। चलो अगला देखते हैं। अगला प्रश्न आपका कह रहा है कि जठर रस का पीएच मान कितना होता है। तो अगर आपसे पूछे जठर रस, तो जठर रस जो पूरा अम्लीय होता है और उसका पीएच मान क्या होता है, एक दशमलव पाँच, यानी कि वन पॉइंट फाइव जो है वो उसका पीएच मान होता है, ठीक है। चलो अगला देखते हैं। अगला देखिए, अगला प्रश्न जो कह रहा है कि जठर रस के स्राव को कौन सा हार्मोन प्रेरित करता है। तो ध्यान दीजिए, जो जठर रस के अगर स्राव को प्रेरित करने वाले अगर हार्मोन की बात करी जाएगी तो इसमें आपको ध्यान देना है कि वो हार्मोन कौन सा है, वो होता है आपका गैस्ट्रिन। गैस्ट्रिन हार्मोन के द्वारा ही जठर रस का स्राव प्रेरित किया जाता है, ठीक है। और इंसुलिन के बारे में आपको बताइए किया है कि इंसुलिन जो इंसुलिन क्या करता है, रक्त में ग्लूकोज की मात्रा का नियंत्रण करता है। पेप्सिन क्या करता है, तो पेप्सिन जो है, पेप्सिन एक एंजाइम है जो प्रोटीन का पाचन करता है। और बिलीरुबिन एक पिगमेंट है जो क्या करता है, जो मतलब मेन जो है पीत को रंग प्रदान करता है या फिर पीलिया रोग का जो है मेन कारक बनता है, ठीक है। तो चलिए इसमें सही आंसर क्या होगा आपका, सही आंसर हो जाएगा आपका गैस्ट्रिन, ठीक ना।
चलो उसके बाद अगला जो प्रश्न है उसको देखते हैं। अगला प्रश्न आपका कह रहा है कि जठर रस में पाया जाता है, यानी कि जठर रस में कौन सा एंजाइम पाया जाता है। तो देखो अगर पूछे कि जठर रस में कौन सा एंजाइम पाया जाता है तो आपको ध्यान देना है कि इसमें रेनिन भी पाया जाता है, म्यूकस भी पाया जाता है और पेप्सिनो पेप्सिन भी पाया जाता है। और एक इसमें और पाया जाता है वो कौन है, एच सी एल, यानी कि इसमें आपका ऑप्शन डी जो बिल्कुल सही होगा, यानी कि इसमें सभी एंजाइम पाए जाते हैं, ठीक ना, इनमें सभी हो जाएगा, ठीक है। लास्ट देखिए, लास्ट कह रहा है कि दूध में उपस्थित कैसीन का पाचन किसके द्वारा किया जाता है। तो अगर पूछे कि दूध में उपस्थित कैसीन का पाचन, तो कैसीन का पाचन करने वाला मेन जो आपका एंजाइम होता है वो कौन सा होता है, वो होता है आपका यहाँ पे रेनिन। ये बच्चों में ज़्यादा मात्रा में निकलता है, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं, माने मेन जो है दूध ही ज़्यादा पीते हैं, तो इसलिए उनमें ज़्यादा मात्रा में निकलता है। तो रेनिन जो है, रेनिन किसका पाचन करता है, दूध का पाचन करता है, समझ गए ना। तो चलिए हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी को ये वीडियो जो है पूरा समझ में आ गया होगा और आप अच्छे तरीके से जो भी प्रश्न जो है जो दिए गए हैं आज, उन सबको आप समझे होंगे, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करिए और अधिक से अधिक लोगों के पास जो है इस वीडियो को पहुंचाइए, ताकि अधिक से अधिक लोग जो है वो इस वीडियो का लाभ ले सके, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही हम लोग पढ़ेंगे। जय हिंद।